आप विश्वास करो ना करो, बाइबल तो कहता है परमेश्वर का वचन, जहाँ दो या तीन मेरे नाम से एकत्रित होंगे, उनके कहा? उनसे बाहर, उनके बीच में। हालेलुया। हाथ उठाकर कहे, यीशु मसीह तू हमारे बीच में है और हम तेरा धन्यवाद करते हैं। हालेलुया। आँखें बंद करें और इस बाइबल को अपने हाथों में उठा लें, परमेश्वर का धन्यवाद करें। परमेश्वर, हम आभार मानते हैं, तेरा वचन हमें बदलता है, हमारे विचारों को बदलता है, हमारी दशा को बदलता है, हमें उठाता है। यह वो वचन है जो मेरे जीवन में, मेरे शरीर में, मेरे प्राण में और आत्मा में परमेश्वर का जीवन ले आता है और मुझे उठाता है। यह वो वचन है जो मुझे छुटकारा देता है, शांति देता है और आगे बढ़ाता है, पापों से छुड़ाता है। यह वचन है जो मुझे पवित्र जीवन की ओर ले चलता है। यह वो वचन है जो खुदा ने मेरे लिए भेजा है। यह वो वचन है जो मेरे लिए स्वर्ग से परमेश्वर ने अपने दासों के द्वारा मेरे लिए प्रकट किया है। धन्यवाद करें
करें इस वचन के लिए।
Thank
thank you प्रभु, धन्यवाद पिता, धन्यवाद।
ये वचन जीवन में प्रकाश लेकर आता है प्रभु।
वचन हमारे जीवन में
अगर ये वचन न हो तो प्रभु बहुत सारी बातों में हम उलझे रहे, अंधियारे में रहे। पर प्रभु आप हमें अंधियारे में रहने देना चाहते नहीं हो परमेश्वर। हम आपका धन्यवाद करते हैं।
लेके जाता है पिता।
आज से
आज से 2000 साल पहले यीशु मसीह आप इस संसार में आ गए
यीशु
यस पिता।
और हमारे
लिए मार्ग को तैयार किया।
जो मार्ग बंद था, जो मार्ग हमारे लिए इम्पॉसिबल था, जिसके थ्रू आपके तक पहुँचना असंभव था, वो यीशु मसीह आपने हमारे लिए संसार में देह धारण करके उस देह में, देह के बीच में से निकाला परमेश्वर।
जो मार्ग
अपने आप को छलनी करा कर निकाला प्रभु। और तभी आज हम सब मिलकर प्रभु इस आनंद के उत्सव में शामिल हो पाए हैं प्रभु। Thank you प्रभु, धन्यवाद। दुआ करते प्रभु इस समय को आप आशीषित करें। हर एक दर्द को, हर एक वेदना को, हर एक उलझन को, हर एक
हर एक बाँध कर रखने वाली हर एक दुष्ट ताकतों को, हर एक-
हर एक ऊँचे विचारों को जो प्रभु यीशु मसीह के समझने से या तो गैर मान्यताओं में बंधन में ले जाता है यीशु के विल- यीशु के बारे में, ऐसी हर बातों को और ऐसे हर एक ज्ञान को हम यीशु के नाम में अलग करते हैं आज। और प्रभु तेरे बच्चों को जिनको तूने इस दुनिया में जन्म दिया, इस दुनिया में बढ़ाया, यहाँ तक पहुँचाया है, हम आज उनकी आशीष के लिए छुटकारा
छुटकारा मांगते हैं। परमेश्वर आप यहाँ मौजूद हो।
परमेश्वर आप यहाँ आपकी पवित्र मौजूदगी में पवित्र आत्मा आप हम में से हर एक को हमारे जीवन के अंदर एक गहरी और सच्ची खुशी में, छुटकारे में, आनंद में प्रभु आज आप ले जाइए। हमारे विचारों को बदलिए। बोलिए परमेश्वर आज मेरे विचारों को पवित्र आत्मा तू छू ले, मेरे नजरियों तू
मेरे नजरियों को तू छू ले और इसे बदल।
और इसे जैसा तेरा नजरिया है, जैसी तेरी दृष्टि है, वैसी मेरी हो, मुझे बदल। यीशु के नाम में मांगते हैं। शत्रु की हर चालों को हम नाकामयाब करते, जो वचन के खिलाफ में अवरोध में कार्य करती है, उसे हम यीशु के लहू में बाँध देते हैं और निष्फल घोषित करते हैं यीशु के सामर्थ्य नाम में। प्रभु यीशु के नाम में मांगते हैं, आमीन, हालेलुया। क्रिसमस मना रहे हैं ना सब लोग, हालेलुया। प्रभु ने खुशियों का दिन दिया है और प्रभु हमें कभी भी दुख के दिन नहीं देता है।
हालेलुया।
हालेलुया।
और नई वाचा उसने हमारे साथ कर ली है, परमेश्वर ने श्रापों को हटाकर आशीषों को जोड़ दिया है।
और जबकि नई
यीशु मसीह का पहला आगमन आप और मैं आज मना रहे हैं। कौन सा आगमन मना रहे हैं ये? बोलिए, पहला आगमन। यीशु मसीह इस दुनिया में देह धारण कर आए।
करके आए।
वो 2000
वो 2000 साल पहले आए ऐसा नहीं था, वो पहले से थे।
पर 2000 साल पहले उन्होंने इस दुनिया को छुड़ाने का, उद्धार देने का फैसला करके अपने आप को शारीरिक रूप में प्रकट किया। हालेलुया। और उन बातों की ओर हम थोड़ी दृष्टि करेंगे। तैयार हैं? अपने बाइबल में से लूका रचित सुसमाचार दूसरा अध्याय आप निकालेंगे, लूका 2। कितने को घर जाके खाना बनाने का है आज? नहीं बनाना है? क्यों? आज यहां पर है? ओके चलो अच्छा है, तो अब कोई टेंशन नहीं है। ये जगह परमेश्वर ने हमें दी है और हमारे पास कुछ समय है, पर इस समय में हमने बाहरी खुशहाली से ज्यादा अंदरूनी, क्योंकि बाहरी खुशहाली कुछ समय तक रहती है, उसकी कुछ मर्यादाएं हैं, डिपेंडेंट रहती है ये खुशियां संजोग और परिस्थितियों पर। पर परमेश्वर जो आनंद और खुशी देता है वो कहां देता है पता है? भीतर। इसलिए कि वो बरकरार
वो बरकरार है हर परिस्थिति में, हर संजोगों में, हर अवस्थाओं में।
हर हर हालेलुया। वही तो वो कर सकता है। और कौन कर सकता है? अंदर खुशी लाए, है ना? और कौन अंदर तक पहुंच सकता है? आपके दिल तक कौन पहुंच सकता है?
परमेश्वर।
लिखा है, सारी आत्माओं का बनाने वाला खुदा है वो।
लिखा है,
सारी आत्माओं का, प्राणों का बनाने वाला खुदा है वो। सो वो ही तो हमारे जीवनों में उन्नति ला सकता है, आशीष ला सकता है, खुशियां ला सकता है। और आज से 2000 साल पहले कुछ ऐसा हुआ था।
ऐसा ही हुआ था। लूका रचित
समाचार उसका दूसरा अध्याय, इसमें आप 8 से 20 आयत पढ़ेंगे। सभी लोग साथ मिलकर पढ़ेंगे। मिला आपको?
उस देश में कितने गडरिये थे जो रात को मैदान में रहकर अपने झुंड का पहरा देते थे, और प्रभु का एक दूत उनके पास आ खड़ा हुआ और प्रभु का तेज उनके चारों ओर चमका और वे बहुत डर गए। तब स्वर्गदूत ने उनसे कहा, मत डरो, क्योंकि देखो मैं तुम्हें बड़े आनंद का सुसमाचार सुनाता हूं जो सब लोगों के लिए होगा, कि आज दाऊद के नगर में तुम्हारे लिए एक उद्धारकर्ता जन्मा है, और यही मसीह प्रभु है। और इसका तुम्हारे लिए यह पता है कि तुम एक बालक को कपड़े में लिपटा हुआ और चरनी में पड़ा पाओगे। तब एकाएक उस स्वर्गदूत के साथ स्वर्गदूतों का दल परमेश्वर की स्तुति करते हुए और यह कहते दिखाई दिया, आकाश में परमेश्वर की महिमा और पृथ्वी पर उन मनुष्यों में जिनसे वह प्रसन्न है शांति हो। जब स्वर्गदूत उनके पास से स्वर्ग को चले गए तो गडरियों ने आपस में कहा, आओ हम बैतलहम जाकर यह बात जो हुई है और जिसे प्रभु ने हमें बताया है देखे। और उन्होंने तुरंत जाकर मरियम और यूसुफ को और चरनी में उस बालक को पड़ा देखा। इन्हें देखकर उन्होंने वह बात जो इस बालक के विषय में उनसे कही गई थी प्रकट की। और सब सुनने वालों ने उन बातों से जो गडेरियों ने उनसे कही आश्चर्य किया। परंतु मरियम ये सब बातें अपने मन में रखकर सोचती रही और गडेरिये जैसा उनसे कहा गया था वैसा ही सब सुनकर और देखकर परमेश्वर की महिमा और स्तुति करते हुए लौट गए।
परंतु मरियम ये सब बातें अपने मन में रखकर सोचती रही।
कैसे लौट गए? परमेश्वर की महिमा और स्तुति करते हुए लौट गए। हालेलुया। इसके पहले भी बहुत सारी बातें आप पढ़े होंगे, पर फिर से आज समय निकालकर पढ़िएगा। मत्ती रचित सुसमाचार पहला और दूसरा अध्याय, लूका पहला और दूसरा अध्याय, ये दोनों अध्याय, ये चारों अध्याय आप फिर से बहुत गहराई से पढ़ना, धीरे धीरे रुकते रुकते पढ़ना। मैं इसलिए कहना चाहता हूं कि जो डिटेल इसके अंदर बताई है प्यारों, यीशु मसीह के जन्म को लेकर, आप और मैं और दुनिया का कोई भी शख्स यीशु मसीह के जन्म को इनकार नहीं कर सकता है, डिनाई
नहीं कर सकता है कि नहीं भाई ऐसा कुछ नहीं था।
ये कोई मिथ नहीं है, ये कोई कहानी नहीं है, ये सत्य हकीकत है कि यीशु मसीह इस प्रकार इस संसार में आए थे। जब आप और मैं पहला आगमन मना रहे हैं, जबकि दूसरा आगमन करीब है। सुन रहे हैं आप लोग?
दूसरा आगमन बिल्कुल पास में है और अभी हम पहला आगमन मना रहे हैं। बट इसका मतलब दूसरा आगमन करीब है, इसका मतलब ये नहीं पहला हम भूल जाए।
दूसरा दूसरे के लिए हमें तैयारी करनी है, पर तैयारी करने के लिए पहला आगमन हमारी सहायता करता है कि वो क्यों आया था, किस लिए आया था, किसके लिए आया था, कैसे आया था और क्या किया उसने। ये आपको और मुझको अगर पूरी तरह से समझ में है तो आप और मैं लोगों को ये सुसमाचार बता सकते हैं, और पता नहीं है तो भी इतना तो बता ही सकते हैं कि यीशु मेरे लिए संसार में आया, क्योंकि मैं मनुष्य था इसलिए वो भी मनुष्य बना, मैं भी हड्डी चमड़ी लहू का बना था इसलिए वो भी हड्डी चमड़ी लहू का शरीर धारण किया उसने। हालेलुया। यहां जो
यहां पर जो बातें वर्णन की गई है,
स्वर्गदूतों द्वारा चरवाहों को संदेश, किसको संदेश दिया गया? चरवाहों को। कुछ चरवाहे थे यहां पर, और चरवाहे, आपको प्रश्न होगा, देखो लिखा है रात में मैदान में। अब वो जिस जो जगह है वहां की रात और वो भी मैदान, आप सोच सकते हो आज आप खुले खेत में जाकर खड़े रहो ये सीजन में, आपको क्या लगेगा? वो भारी ठंड में वो भेड़ों को संभाले, वहां पर पहरा दे रहे थे, और प्रभु का एक दूत उनके पास आ खड़ा हुआ। और दूत आया पर उसके साथ क्या था? तेज। बोले तेज, यानी कि महिमा। वो स्वर्गदूत जो परमेश्वर के सामने हरदम रहते हैं, जब भी इस संसार में आते हैं उसकी महिमा को लेकर आते हैं। हालेलुया। आज इस होटल में यहां पर स्वर्गदूत मौजूद है। आमीन। हालेलुया। आप विश्वास की आंखों से उसको साफ देख सकोगे। हालेलुया। तब स्वर्गदूत ने उनसे कहा मत डरो। इनका डर जाना स्वाभाविक था।
कि भाई ऐसे अंधेरे में ऐसी घटना हमारे साथ, वो भी भयानक अंधेरा हो और अचानक ऐसी रोशनी कोई आ जाए जिनके पंख हो और वहां पर जमीन से अधर हवा में खड़ा हो और बोले कि तुम्हारे लिए, वो कैसे एक्सेप्ट कर सकते हैं, कैसे स्वीकारेंगे? इसीलिए दूत ने आकर क्या कहा पहले? मत डरो। बाजू वाले को बोलो मत डरो। हालेलुया। क्योंकि पृथ्वी पर अब यीशु मसीह के आने के बाद कुछ हुआ है। लिखा है वो जन्मा है, जन्म ले चुका था और उसकी खुशखबरी सुनाने के लिए परमेश्वर ने किसी को चुना। गुड न्यूज किसको सुनाए जाते हैं? गुड न्यूज, अच्छे समाचार आप आपके परिवार में नहीं, कई तरह के होते हैं अच्छे समाचार। किसी की मंगनी तय हो गई भाई, किसी का रिजल्ट अच्छा आ गया, फर्स्ट क्लास फर्स्ट आ गया, किसी को एडमिशन मिल गया, किसी के घर में बालक ने जन्म लिया। बहुत सारे गुड न्यूज होते हैं। सबसे पहले आप किससे शेयर करोगे? अपने लोगों से। अब अपने लोगों में भी एक सर्कल होगा, सबसे पहला फोन कहां जाएगा? यस, अपने परिवार में जो, जो सबसे क्लोज हो। कैसा हो? बहुत क्लोज हो। परमेश्वर ने उनके पहले आगमन के, जन्म के ये समाचार, ये गुड न्यूज सबसे पहले अगर शेयर किए तो वो ये चरवाहे थे। हालेलुया। सुन रहे हैं आप लोग? हेलो, नींद आ रही है तो आंखें कर लेना है ना, मैं देख सकता हूं यहां पर। अपन पूरा दिन तो बहुत नाचेंगे कूदेंगे और न जाने क्या क्या खुशियां मना लेंगे ना, पर प्रभु का वचन के बगैर आपकी और मेरी खुशियां नहीं टिकेगी। मैं कहना चाहूंगा ये खुशियां ज्यादा नहीं रहेगी अगर आप वचन से बाहर खुशियां मनाने का प्रयास करोगे, यीशु से छोड़कर प्रयास करोगे तो ये खुशियां ज्यादा नहीं रहेगी ही ना। सुन रहे हैं आप लोग? अगर यीशु आया, इसकी खुशियां हमें मनानी है तो सबसे पहले यह समझना पड़ेगा कि यीशु मेरे लिए आया है, मेरा दाम चुकाया है, मेरा छुटकारा, मेरा उद्धार।
और यहाँ पर आनंद का, कैसा आनंद? कैसा आनंद है? यहाँ क्या लिखा है? बड़े आनंद। बोलिए बड़े आनंद। अब हिलाइए, बोलिए बड़े आनंद का समाचार है ये तो। हिलाइए बाजू वाले को। अरे हिलाइए, यूँ यूँ नहीं करना है। बड़े आनंद का सुसमाचार। हालेलुया। यस, बड़े आनंद का। अब ज्यादा मत हिलाना, बस बस बस, बाकी काम प्रभु को हिलाने दीजिए। अब आपको, आपका दिल हिलाए प्रभु आज। आमीन। आपके विचारों को हिलाए प्रभु आज। हालेलुया। आपके पांव को हिला के रख दे आज। आमीन। हालेलुया। बड़े आनंद का सुसमाचार, कितना गजब लिखा है। अपने झुंड का पहरा दे रहे थे। एक दो तीन चार नहीं थे, गडेरी, गडरिया नहीं लिखा है, गडेरिये, इसका मतलब ज्यादा थे, बहुत सारे थे। भेड़ भी बहुत सारी थी, झुंड था पूरा। क्यों पूरे झुंड को चुना? क्यों रात का समय चुना परमेश्वर ने? फिर यहाँ पर लिखा है स्वर्गदूत, एक दूत आया पहले तो, जब वो सुना चुका वो बातें, तब लिखा है वहाँ स्वर्गदूतों का दल भी आ गया। हालेलुया। ये, ये कुछ अलग है, ये मुझे यहाँ पर कुछ ध्यान खींच रहा है। स्वर्गदूत कुछ बोल रहा है, पर दूसरे स्वर्गदूत लिखा है, आ, दल, स्वर्गदूतों का दल, इंग्लिश में लिखा है न्यूमरस, मतलब असंख्य। बोलिए असंख्य, अनगिनत, जिनको गिना नहीं जा सकता है, उतने सारे स्वर्गदूत आ गए वहाँ पर। ओ हालेलुया। स्वर्गदूतों से स्वर्ग में नहीं रहा गया ये खुशी के समाचार, वो इस पृथ्वी पर आकर गाने लगे। हालेलुया। स्तुति करने लगे, महिमा करने लगे। स्वर्ग भी जुड़ना चाहता है आपसे और मुझसे, पर जब आप और मैं उसकी योजना के अनुसार चलते हैं और खुशियाँ मनाते हैं ना, तो स्वर्गदूत भी आपके और मेरे साथ जुड़ते हैं। हालेलुया। मैं इसीलिए देख रहा हूँ दूतों को, क्योंकि आपने और मुझ, आपने और मैंने, हमने सच्चे दिल से आज आराधना की थी। हालेलुया। वो भी हमारे साथ जुड़ गए। हालेलुया। कितना अद्भुत है प्यारो, स्वर्गदूतों का दल अनगिनत, जिनको गिना भी नहीं जा सकता है, वो यहाँ पर जुड़ गए। प्रभु को धन्यवाद हो। हालेलुया।
लिखा है आज दाऊद के नगर में क्या लिखा है? तुम्हारे लिए, बोलिए तुम्हारे लिए, बाजू वाले को बोलिए तुम्हारे लिए, आजू और बाजू दोनों को, और फिर उंगली उठाए खुद पर, कहे मेरे लिए। यस, बड़ा आनंद इसीलिए था कि अब मनुष्य का उद्धार तय था, बट उसका फैसला मनुष्य को खुद करना था। उद्धार मनुष्य का तय था, बट उसका फैसला कि वो उद्धार पाएगा कि नहीं पाएगा, वो फैसला प्रभु ने नहीं ले लिया था। वो फैसला प्रभु ने मनुष्य पर छोड़ा है, आज भी छोड़ा है। मुझे उद्धार पाना है तो यीशु के पास आना है, आना नहीं आना, कहीं और जाना, ये मेरा फैसला है, ये मेरा चुनाव है। यहां लिखा है तुम्हारे लिए एक उद्धार का, इसीलिए बड़ा आनंद है प्यारो। हालेलुया, इससे बढ़कर कुछ नहीं है। जब परमेश्वर के चेले सेवा करने गए थे और सेवा करके वापस लौटे तो वो नाचते कूदते आए, बोले नाचते कूदते। फिर प्रभु यीशु को बहुत बताया उन्होंने कि तेरे नाम से, बोले तेरे नाम से दुष्ट आत्मा भी हमारे वश में आ गई। वो उन्होंने हाथ रखे, बीमार खड़े हो गए, चंगे हो गए, दुष्ट आत्माग्रस्त लोग छुटकारा पाए, बहुत सारे चमत्कार हुए। खुशी खुशी जब वापस लौटे, यीशु मसीह को ये बातें बताई। यीशु मसीह ने क्या बोला था? क्या बोला था? ये दुष्ट आत्माएं, आत्माएं तुम्हारे वश में आई है, इससे, इससे खुश ना हो, बट इससे खुश हो कि तुम्हारे नाम जीवन की किताब में लिखे गए हैं। हालेलुया। जब इंसान ये तय करता है कि मुझे यीशु में उद्धार पाना है, मेरा उद्धारकर्ता सिर्फ और केवल यीशु मसीह है, मेरे पापों की माफी यीशु मसीह ने चुकाई जाए इसलिए अपने प्राण दिए हैं। जब यह विश्वास कोई इंसान इस संसार में कर लेता है तब वो उद्धार पाता है, उसके पाप माफ होते हैं और उसका नाम जीवन की किताब में लिखा जाता है। हालेलुया। और यह सबसे बड़ा आनंद है, क्योंकि यह बड़ा आनंद पहले नहीं था। यीशु के आने से पहले यह बड़ा आनंद नहीं था। लोग बंधे हुए थे, उनके लिए वहां पहुंचने के लिए कोई रास्ता नहीं था। बट यीशु आया, रास्ता आया। यीशु आया, जीवन आया। यीशु आया, सच्चाई लाया। यीशु आया, अनुग्रह लाया। यीशु आया, भरपूरी लाया, शांति लाया, आशीष लाया, आपकी और मेरी हर जरूरतों की पूर्ति लाया प्यारो। और इसीलिए बड़ा आनंद है आपके और मेरे लिए, क्योंकि कीमत कोई पानी के द्वारा, कोई चीजों को देने के द्वारा नहीं है, कोई सोने या रुपए या चांदी के द्वारा नहीं की चुकाई गई है, कोई रुपयों के द्वारा, बैंक बैलेंस के द्वारा नहीं चुकाई गई है, कोई ट्रांसफर के द्वारा ये कीमत नहीं चुकाई गई। ये कीमत चुकाई है यीशु के बहुमूल्य लहू के द्वारा। हालेलुया। क्रिसमस के साथ अगर क्रूस नहीं है तो आपकी और मेरी क्रिसमस सांसारिक क्रिसमस रह जाएगी। कैसी? जिसमें लोग दुनिया में लोग अलग तरीके से भी मनाते हैं, जो बाहर लोगों में प्रचलित है ना। आपको कहने की कोई जरूरत नहीं, आप बहुत होशियार हो, आपके सामने बहुत सारी बातें हैं, बट वो सारी ग्रंथियाँ प्रभु यीशु अपने वचनों में तोड़ देता है कि ये सब कुछ करने की जरूरत नहीं, ये खुशियाँ नहीं है, ये पाप का मार्ग है। दारू पीना है, ये तो दारू पीने वाले नरक में जाएँगे, बाइबल ये कहता है। पता नहीं किसने ये लोगों के दिमाग में घुसाड़ दिया है कि क्रिसमस को चलो ये करते हैं, क्रिसमस को पार्टी करते हैं, डांस करते हैं, न जाने क्या क्या गाने बजाएँगे और कैसी हालात में गंदी गंदे इशारों में नाचते हैं लोग क्लबों में, न जाने अरे उनका यीशु मसीह के साथ कोई नाता ही नहीं होता और पार्टी मनाने का तो बहाना बन जाता है। ये आज बहाना होता है ना, नहीं अब किसी की शादी है तो गरबा वहां पर भी, कुछ है कोई और प्रसंग है तो वहां पर भी गरबा, ऐसे अलग-अलग जगह पर अलग-अलग डांस पार्टी होती है। सो बहाना चाहिए, बट क्रिसमस बहाना आपके और मेरे शौक पूरे करने का नहीं है। मैं साफ कहता हूं आपको, आपके और मेरे, मेरे तो नहीं, बट मैं बोलूंगा सुनने वाले ऑनलाइन जो सुन रहे हैं, आपके शौक पूरे करने का बहाना क्रिसमस नहीं है। आप खुशियां मनाए, अंदर से अगर यीशु आया है, अंदर आपको एहसास हुआ है कि मेरे पापों की माफी मुझे मिल गई है, मेरे पाप माफ हुए हैं, तो जरूर आप उस खुशी को महसूस करोगे। आपके पास कुछ हो या ना हो, कोई खड़ा हो या ना खड़ा हो, बट वो खुशी आपके अंदर होगी। हालेलुया। क्योंकि यीशु मसीह हर एक इंसान के लिए इस संसार में आया। हालेलुया। यहां पर हम एक दो चीजों को समझने का प्रयास करेंगे। सुन रहे हैं आप लोग? बाजू वाले को बोलिए आप साथ में हो ना, तो बोले कि बैठा ही हूं ना। अरे मतलब पूरे होश हवास में हो ना, यूं आपके प्राण यहां पर है ना, कि इच्छाएं कहीं और चली रह-, जा रही है। दोपहर दो बजे तीन बजे का प्लानिंग है, इनका फोन आने वाला है और शाम को इतने बजे ये करना है, नौ बजे। और अभी बंद कर दीजिए, इन सारे बातों पर शटर डाल दीजिए और यहाँ पूरे मौजूद रहिए। बोले पूरा मौजूद रहना है। आमीन।
परमेश्वर ने ये सुसमाचार देने के लिए सबसे पहले चरवाहों को ही क्यों चुना? क्यों? कह सकता है कोई? क्यों चुना चरवाहों को? जबकि ये बात की वेटिंग राह कोई और भी देख रहे थे। कौन देख रहे थे? वहां के यहूदी अगुवे, वो भी वेट कर रहे थे कि मसीहा आने वाला है, तो वहां तक जाना चाहिए ना समाचार। क्यों वहां नहीं गए? क्यों वहां नहीं गए समाचार? बट समाचार यहां क्यों आए? हालेलुया, है ना ताज्जुब की बात। हमारा परमेश्वर यही है जो अनोखे काम करता है। जो, जो लोग मानते हैं मैं लिस्ट में हूं, मैं यहां पर हूं, ओ मेरा, मेरे लाइन में है नंबर, प्रभु आपको लाइन में से कब का निकाल चुका होता है। ये धार्मिक अगुवे उनके संप्रदाय में, उनकी धार्मिक परंपरा में इतने मशगूल हो चुके थे कि उनको पता ही नहीं था कि क्या होने वाला है और कौन मसीहा कैसे आएगा न क्या है। उन्होंने अपने दिल को अलग कर दिया था। क्या किया था? उनके पास नॉलेज, ज्ञान बहुत था, बट अकेला नॉलेज प्रभु के साथ जोड़ नहीं सकता है। सुन रहे हैं आप लोग? नॉलेज, ज्ञान आपको परमेश्वर के साथ नहीं जोड़ेगा। मैं बाहर के ज्ञान और परमेश्वर के विषय में ज्ञान की बात कर रहा हूं। आप हजारों किताबें पढ़ लो, बट आप परमेश्वर के जुड़ नहीं, परमेश्वर के साथ जुड़ नहीं सकते हो। इंसान जुड़ सकता है केवल और केवल जरिया यीशु मसीह के द्वारा, क्योंकि वो ही एक जरिया है जिसके थ्रू, जिसके द्वारा हम परमेश्वर के साथ, स्वर्ग के साथ जुड़ सकते हैं। इसके लिए कोई किताब आपकी हेल्प नहीं कर सकती है। हेल्प कर सकता है तो परमेश्वर का वचन, परमेश्वर की बातें, पवित्र शास्त्र, पवित्र आत्मा। चरवाहों को क्यों चुना गया? क्यों उनको नहीं बोला? वो लोग खो चुके थे, वो लोग अपने रिवाजों में खो चुके थे प्यारो। उनके लिए जो अवसर परमेश्वर ने रखा था वो अवसर वे लोग गवा चुके थे। यूहन्ना आठ और सैंतीस निकालेंगे। यूहन्ना आठ, यूहन्ना आठ लिखा है, मैं जानता हूं कि तुम, यीशु मसीह इनको, इन फरीसियों को, धार्मिक अगुवों को कह रहे हैं, मैं जानता हूं कि तुम कौन हो, अब्राहम के वंश से हो, तो भी मेरा वचन तुम्हारे हृदय में जगह नहीं पाता, इसलिए तुम मुझे मार डालना। ये तो उल्टा जा रहे थे, यीशु को मारने के लिए निकले थे। मतलब देखिए, नॉलेज था, बट जब तक पवित्र आत्मा नहीं आता है वो नॉलेज कुछ और भी, इसीलिए बाइबल में पौलुस कहता है ज्ञान फुला देता है, फुलाता है, अभिमान में ले जाता है। कभी हमें नम्र रहना है। ये इसीलिए इन लोगों को सुनाया गया सबसे पहला समाचार, क्योंकि ये गडर ये कौन थे? नम्र लोग थे। ये, ये कैसे लोग थे पता है? गरीब लोग थे, अनएजुकेटेड लोग थे। इनके शरीर में से, इनके कपड़ों में से भेड़ की बू आती थी, बदबू आती थी। उनके भेड़ों को लेकर सारे गंदे काम ये लोग संभालते थे। ये संसारिक लोगों से तुच्छकारे हुए भी थे। इनको छोड़ दिया गया था, इनको साइड में कर लिया गया था, इनको भुला दिया गया था। इनका ना तो कोई पावर था, ना कोई इन्फ्लुएंस था, कुछ नहीं था। ऐसे ये लोग थे। बट प्रभु ऐसों की ओर दृष्टि करता है। हालेलुया। आज का क्रिसमस का यह पहला संदेश है। अगर आपको किसी ने भुला दिया है, अगर आपको किसी ने तुच्छ जाना है, अगर आपको इस संसार में अकेला महसूस हो रहा है, आपको लग रहा है कि मैं गरीब हूं, मुझे साइड पर कर दिया गया है, यीशु आपको आज आनंद से भरना चाहता है। हालेलुया। हर एक तुच्छ कार्य हुए के पास परमेश्वर जाता है। प्रभु क्यों पैसों और महलों वालों के पास जाकर समाचार नहीं दिया, इनके पास गया प्रभु। कितना गजब है हमारा परमेश्वर, नम्र है हमारा प्रभु। हालेलुया। उस नम्र परमेश्वर के लिए हाथ उठाकर धन्यवाद करें। हालेलुया। प्रभु तेरी नम्रता के लिए धन्यवाद। अगर ये लेवल ना हो तो प्रभु हमारे साथ कैसे व्यवहार करे? हाँ, अगर ये लेवल हमारा परमेश्वर का ना हो तो वो हमसे व्यवहार कैसे करेगा? नहीं करे ना, अगर ये लेवल ना हो तो। अगर उनका लेवल कुछ और होता कि नहीं नहीं कुछ स्टेटस चाहिए भाई, कुछ लेवल चाहिए, उनसे ही मैं व्यवहार करूंगा। बट परमेश्वर आपके और मेरे लिए हर अनुग्रह को खोल देता है। हालेलुया। और इसलिए यीशु मसीह के लिए यूहन्ना बपतिस्मा दाता ने यह बात बोली थी, अनुग्रह और सच्चाई से वो परिपूर्ण था। हालेलुया। नियम मूसा के द्वारा आया, बट अनुग्रह और सच्चाई यीशु मसीह के द्वारा आई। हालेलुया। आपको और मुझको उठा सके ऐसा कोई इंसान नहीं है।
इंसान की फेवर नहीं है आपको और मुझको उठा सके, ऐसा अनुग्रह और यीशु की सच्चाई है। हालेलुया। ये लोग नेमलेस थे, फेसलेस थे, इनको कहीं पर भी आगे नहीं किया जाता था। ये लोग पर्दे के पीछे काम करते थे। ये वो चरवाहे थे, पता है कौन चरवाहे थे ये? ये कौन चरवाहे थे पता है? ये गडेरिए कौन से थे? क्यों यहाँ पर दूसरा रीजन ये है इनको सुनाने का कि ये लोग सप्लायर थे। बोलिए सप्लायर। कौन से सप्लायर थे पता है? प्रभु के मंदिर में जो बलिदान के मेमने भेजे जाते थे वो ये लोग तैयार करते थे, वो ये लोग जांचते थे। ये वो चरवाहे थे। और ये इनको समाचार देना जरूरी था कि अब, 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 अब बलिदान की जरूरत, अब मेमने की जरूरत नहीं है, क्योंकि मेमना आ चुका है। हालेलुया। आपका और मेरा मेमना आज से 2000 साल पहले इस संसार में आ चुका है और आपके और मेरे दिल में खुशियां लेकर आया है वो। हालेलुया। हाथ उठाकर धन्यवाद करें। यीशु अगर मेरा मेमना नहीं होता तो मैं इस दुनिया में दुखी, लाचार, साइड में किया हुआ, पड़ा हुआ, तुचकारा हुआ पड़ा रहा होता, बट यीशु ने मुझ पर अनुग्रह किया। हालेलुया। ओ धन्यवाद करें, ताली बजाए उस परमेश्वर के लिए। हालेलुया। वो चाहता तो स्वर्ग से भी कर सकता था कुछ बंदोबस्त और, बट उसने अपना लहू बहाना मुनासिब समझा। हालेलुया। वो चाहता था कि आपके और मेरे इस संसार में जो लोग पापों के बंधनों में फंसे हैं, व्यसनों में, बुरी आदतों में फंसे हुए हैं, उनको छुटकारा दिलाया जाए। इसीलिए यीशु मसीह ने बोला कि मनुष्य का पुत्र इस संसार में क्यों आया है? खोई हुई भेड़ को ढूँढने के लिए आया है। ये चरवाहों को क्यों समाचार सुनाया? क्योंकि ये चरवाहे ऐसे नेचर वाले थे कि निन्यानवे को, उनको पता है निन्यानवे झुंड में है, सलामत रहेंगे, झुंड में हमेशा वो सलामत रहेंगे, बट वो केयर करने की जरूरत वो अकेले की अभी वो अकेला इस दुनिया में खो चुका है, उसको बचाना है मुझे। और इसलिए ऐसे चरवाहे थे, उन निन्यानवे को छोड़कर अकेले को ढूंढ कर लाते थे, क्योंकि उनको हिसाब देना होता था उनके मालिक को, इसलिए वो ढूँढने जाते थे। ये चरवाहे बिल्कुल हिसाबदार थे, अकाउंटेबल थे, जिम्मेदार पर्सन थे। वो गैर जिम्मेदारा बर्ताव उनका नहीं था। और इसीलिए आपको और मुझको यीशु के दर्शन, यीशु के विजन, यीशु की बातें, उनकी आवाजें हमारे तक नहीं आती है, क्योंकि हम कहीं और बंधे हुए हैं।
आज हमें जरूरत है कि इन चरवाहों के समान हमारे जीवन को, हमारे अंतर आत्मा को तैयार करें, अपने आप को तैयार करें कि उनके जैसे हम हम्बल बने, उनके जैसे केयरफुल बने, दी हुई आशीषों को, दी हुई जिम्मेदारियों को निभाने वाले बने, आत्मिक जिम्मेदारियों को अदा करने वाले बने। आमीन। तैयार है प्यारो? तैयार है? हाथ उठाकर कहे, मैं उन गडरियों के समान जिनको परमेश्वर ने स्वर्गदूत और स्वर्गदूतों का दल इनके द्वारा सबसे पहला सुसमाचार सुनाया, मैं अपने आप को उन गडरियों के समान जिम्मेदार बनाना चाहता हूं, संभाल रखने वाला बनाना चाहता हूं, अपनी आशीषों को, अपनी जिम्मेदारियों को संभाल कर अदा करना चाहता हूं। प्रभु मुझ पर अनुग्रह होने दो। आमीन, आमीन, हालेलुया। दूसरा एक रीजन था इनको कहने का। देखिए, उनका कहने का रीजन इसी पैराग्राफ के अंदर बताया गया है। वो लोग तुरंत एक्शन लेने वाले लोग थे। कैसे थे? बोलिए, तुरंत एक्शन लेने वाले। वो मतलब मालिक का हुक्म सर आंखों पर, ऐसा बोलते हैं ना, वो अपने आप को दास बनाने वाले। कल ही प्रभु के दास बोल रहे थे कि अपने आप को दास बनाना है हमें। क्या बनाना है? साहब नहीं बनाना है, है ना? बोलिए, मुझे साहब नहीं बनना है, मुझे प्रभु का दास बनना है। सेवा करनी है। छोटी मोटी बहुत सारी सेवा चर्च में है, अदा करने के लिए आगे लाइए अपने आप को। हम कई बार देखते हैं कि छोटी छोटी वो प्यालियां होती है, वो धोने के लिए चर्च की ही बहुत सारे यूथ और सब लोग जिम्मेदारी अदा करते हैं। वो धोते, बर्तन धोते, बहुत कुछ करते हैं। आप तो चले जाते हो, चार पाँच बजे वो लोग जाते हैं। मीडिया टीम, इनको देखिए आप कब से, कल रात को शायद दो बजे घर पे जाके बिस्तर यहाँ तकिए पे सिर रखा होगा, मेरे ख्याल से दो बजे होंगे, है ना? और सुबह साढ़े सात बजे तो आ गए वो तैयार होके। देखिए, ये, ये हमें खर्चना है अपने आप को प्रभु के लिए। बोलिए, मुझे प्रभु के लिए अपने आप को आगे लाना है। आज का क्रिसमस का मैसेज ये कि ये रात को पहरा देते थे। पहरा देना मतलब अंधेरे में भेड़िया कहीं से भी आ जाएगा, इनको चौकन्ना रहना था इनकी जिम्मेदारियों के प्रति। मुझे मौका ढूंढना है सेवा करने का। हालेलुया। ढूंढिए मौका, पूछिए अगुवों से, पूछिए वॉलंटियर से, मैं क्या कर सकता हूं, आपकी मदद कर सकता हूं कुछ, मैं आगे आ सकता हूं आपकी मदद के लिए, ऐसा बोल सकते हैं हम क्या? हेलो, सुन रहे हैं कि नहीं?
क्या मैं कुछ कर सकता हूँ सेवा करने के लिए? प्यारो, हमें अपना लेवल डाउन करना है, अपना ईगो को तोड़ना है। ये काम मैं करूँगा? अरे ये तो इनका काम है, करेंगे, ये तो पास्टरों को खुश करने के लिए करते हैं। पर आप क्यों भाग जा रहे हो? आप किसको खुश कर रहे हो भागकर? क्या प्रभु खुश हो रहा है? हमारी जिम्मेदारियों से हम हट जाएँगे तो निभाइए, रात को पहरा देना पड़े दीजिए। आमीन, हालेलुया। प्रभु आपको तैयार करे, अनुग्रह दे कि और भी बढ़ाए। हालेलुया। यहां पर इनको जो बात बोली गई थी, देखिए अब हम वापस यहां आ जाते हैं, तेरहवीं, आ, इनको बोला गया बड़े आनंद का सुमा-, सुसमाचार जो सब लोगों के लिए होगा। किन के लिए होगा? अब ये इन, इनको बोला नहीं चलो जाओ और बता दो, बट क्या बोला? सब लोगों के लिए होगा। ये इन्होंने समझा, ये इनकी अंडरस्टैंडिंग है। देखिए पंद्रहवीं आयत, जब स्वर्गदूत उनके पास से स्वर्ग को चले गए तो गडेरियों ने आपस में कहा। गडेरियों ने क्या कहा? आपस में कहा, आओ, मतलब ग्रुप में नहीं, चलो हम, हम करेंगे काम, ये, ये काम हम करेंगे, हम लोगों को बताने जाएँगे कि यीशु ने क्या किया है। हम जाएँगे दुनिया में, हम संसार में जाएँगे, हम कहेंगे कि यीशु छुड़ा सकता है। अभी एक सॉल्यूशन है, रुकिए रुकिए, अभी एक जवाब है, बाकी है, सब कुछ अपना लिया है, सब कुछ कर दिया है, थक गए हो आप, अभी एक है जो आपका मदद कर सकता है। इन्होंने लिखा है, यहां पर वचन में लिखा है कि आपस में कहा, आओ हम बेथलेहम जाकर यह बात जो हुई है, हम कौन है ये? हाँ, हम कौन है? ये HOUSE OF PRAYER कलीसिया की बात है। आओ हम, आओ इस सेवकाई में जुड़ते हैं। 2023 आ रहा है, अपने आप को समर्पित करते हैं यीशु को। अगली क्रिसमस में हम इतनी ही कलीसिया को दूसरी लेकर आते हैं। तैयार है क्या? अरे इतनी नहीं, इससे भी ज्यादा होगी। आमीन। तैयार है क्या? अरे दूसरों की खेती सींचने वाला वो भूखा नहीं रहेगा, उसकी खेती भी सींची जाएगी। नीति वचन में ये लिखा है। आप लोगों को बताओगे, आप लोगों को कहोगे, आपका सब कुछ परमेश्वर संभालेगा। हालेलुया। क्या तैयार हो कि फिर आज भूल जाओगे शाम को लड्डू खाकर, पूरा हफ्ता लड्डू खाकर लड्डू जैसे मत हो जाना। दिमाग में से लड्डू निकाल दो पहले। इसीलिए हमने उपवास कर दिए कि भाई उपवास के साथ जाएँगे। और आज मत करना हो आप में से लोग, अब पूरा पेमेंट करना है।
लिखा है पंद्रह, आपस में कहा वो हम बैतलहम जाकर यह बात जो हुई है और जिसे प्रभु ने हमें बताया, ये कंफर्म था, ये परमेश्वर ने बताया हमें, इनका भ्रम नहीं था, इनको कंफर्म था कि ये परमेश्वर ने हमें बताया है। और क्या, क्या आपको डाउट है अभी भी कि यीशु ने आपको चुना है? हेलो, यहां बैठा हुआ किसी को डाउट है कि यीशु ने आपको चुना है कि किसी और ने चुना है? है डाउट? ओ my God, अभी भी डाउट है आपको? नहीं है ना? अरे यीशु की वजह से मैं यहां हूं आज। मैंने कल परसों मेरी पुरानी जिंदगी को याद किया, मुझे लगा प्रभु ये तो हो ही नहीं सकता है कि मैं यहां का इधर आ जाऊं। मेरी जिंदगी कितनी भयानक रूप धारण कर चुकी थी और मैं यहां कैसे पहुंच गया। ये यीशु है प्यारो। जब यीशु आ जाता है अंधकार चला जाता है, उजाला आ जाता है। हालेलुया। दिल को खोल कर दोगे तो आएगा, दिल बंद रखकर यीशु यीशु करोगे उजाला नहीं आएगा। अभी भी कुछ लोग बंद करके बैठे हैं यहां पर, पूरी तरह से दिल नहीं खोला है आपने। आप खोलिए, देखिए खटखटा रहा है, ये बोल रही आवाज आ रही है ना आपको, ये आपका दिल खटखटा रहा है यीशु। आज खोल दीजिए, आने दीजिए, क्योंकि वो कुछ खराब लेकर नहीं आएगा, अनंत जिंदगानी लेकर आएगा आपके लाइफ में, क्योंकि अनंत जीवन परमेश्वर के अलावा और कौन दे सकता है। हालेलुया। और लिखा है यहां पर, यह बात जो हुई थी जिसे प्रभु ने हमें बताया, देखे, और उन्होंने तुरंत जाकर, क्या लिखा है, तुरंत, ओ वो आज्ञा मानने वाले लोग तुरंत, इनको कोई ईगो नहीं था, अरे मेरा ये है, मेरा वो है, मेरा फलाना है, मैं ये क्यों करूं। इसीलिए प्रभु ने इनको बताया, इसीलिए प्रभु ने इनको चुना, इनको कहना पड़ेगा मुझे। हालेलुया। तुरंत जाकर मरियम और यूसुफ को और चरनी में उस बालक को पड़ा देखा। वो गए और उन्होंने जैसा बोला गया था वैसा ही देखा। हालेलुया। इस वचन में जो बोला गया है ना, वैसा ही हुआ है और वैसा ही होता रहा है और वैसा ही होता रहेगा। आमीन। हालेलुया। दूसरा आगमन बाकी है, होगा, और वो उनके लिए होगा जिन्होंने पहले आगमन को एक्सेप्ट किया है, जिन्होंने पहले आगमन को अपने दिल में स्थान दिया है, यीशु मसीह को अपना परमेश्वर प्रभु ग्रहण किया है, वो दूसरे आगमन में उनको प्रभु उठा कर ले जाएगा। हालेलुया। प्यारो, यहां पर लिखा है तुरंत गए ये लोग और मरियम और यूसुफ को उस चरनी में जैसा उनको बोला गया था वैसा ही देखा। जैसा बोला था कि कपड़े में लिपटा हुआ तो लिपटा हुआ था। या कपड़े में लिपटा हुआ का मतलब क्या है पता है? जब भी किसी लैम्ब को, मतलब मेमने को बलिदान के लिए जब आगे करते थे, तब उसको सफेद कपड़े में लिपट कर याजक के हाथों में दिया जाता था। और ये, ये कपड़ा लिपटा हुआ, ये बात, एक एक वर्ड बाइबल में लिखा हुआ उसके पीछे रहस्य है प्यारो। वो सच में आपका और मेरा मेमना है, मेमना बना है वो प्यारो। हालेलुया। वो बलिदान बनने के लिए आया था। अगर वो बलिदान का ताल्लुक मेरे दिल के साथ नहीं है तो ये खुशियाँ क्रिसमस की क्या काम की? सही है ना? मकसद अगर यीशु का आने का पूरा नहीं होता है मेरी जिंदगी में, भले लाखों जिंदगी में पूरा हो रहा है पर मेरी जिंदगी में पूरा नहीं होता है, तो क्रिसमस का सेलिब्रेशन क्या काम का? वो पार्टियाँ क्या काम की? डांस क्या काम का? वो रिलीजन होगा उन फरीसियों के समान। प्रभु उनसे बातें नहीं करेगा, प्रभु उन्हीं से बातें करेगा जो तैयार है। Are you ready? क्या आप तैयार हो लोगों को कहने के लिए? क्या आप तैयार हो परमेश्वर को ऊँचा उठाने के लिए? क्या आप जिम्मेदारी उठाने के लिए तैयार हो? क्या पहरा देने के लिए तैयार हो? क्या प्रभु के लिए आगे आने के लिए तैयार हो? क्या कदम बढ़ाने के लिए तैयार हो? दो तीन जन आग बोल रहे, पीछे तो देख रहे हैं। हाँ, हाँ। आप ऐसे ही करते रहे जगह, हाँ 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 हाँ, सही बोल रहे हैं, सही है, हाँ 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 हाँ, सही है। फिर भर खाना खा लिया, खेल खत्म। ये आगे के दो चार लोग आएँगे, क्या करे सर, बोलो ना, हम तैयार हैं। आप क्या, कौन सा ग्रुप सिलेक्ट करोगे आपके ऊपर है, गडरियों का कि फरीसियों का? आप क्या चाहते हो प्रभु आपसे मिले क्या? मिले क्या? प्रभु के दूत आपको मिले क्या? सुसमाचार सुनाए आपको क्या? अरे सिर्फ यही नहीं, और भी बड़े-बड़े समाचार स्वर्ग में रखे हैं, वो प्रभु आपको बताएगा। पर आप गडरिये के समान अपने आप को तैयार रखोगे तो होगा ये। हालेलुया। आप अपने आप को झुंड में रखिए। संडे को कहां भाग जाते हो आप? Where are you on Sunday? कहां पर अपना संडे बिताते हो? झुंड में रहिए। राजू भाई तैयार हो जाइए, फैसला कर लीजिए, एक भी संडे नहीं जाएगा अब तो। आर या पार फैसला आज तय है क्या? कितने, कितने कह रहे हैं आज? देखिए, फैसले लेने वाले इस दुनिया को बदलते हैं और सबसे पहले आपका लाइफ, आपका परिवार बदलता है, आपकी जिंदगी उठती है क्योंकि आपका फैसला आपको उठाता है। और जब वो फैसला आपको उठाने का नहीं बट यीशु को उठाने का हो, तब वो स्पीड और भी तेज हो जाते हैं। हालेलुया। आप कह सकते हो मेरी लाइफ में यह सिद्धांत रहेगा, मेरी पीढ़ियों में सिद्धांत रहेगा कि मेरा रविवार प्रभु का होगा।
हालेलुया। और मैं पहरा दूँगा कि कौन है जो मुझे संडे से भटका के ले जा रहा है। आमीन। अरे मेरा, मेरे संडे प्रभु ने मुझे दिया, ये प्रभु को ही दूँगा मैं। पूरी आराधना, पूरा बल, पूरा समर्पण प्रभु को मिले। हालेलुया। देखिए, डाउट मत रखना, जो लिखा है वो होकर रहेगा। इसमें लिखा है जिन्होंने यीशु मसीह के लिए अपने खेतों को छोड़ा होगा, अपनी जायदाद को छोड़ा होगा, अपने भाई को बहन को छोड़ा होगा, वो इस युग में और आने वाले युग में सौ गुना पाएँगे। लिखा है होकर रहेगा। हालेलुया, हालेलुया। प्यारो, तैयार हो जाइए अपने आप को, परमेश्वर आपको उठाना चाहता है। ये क्रिसमस आप बस सिर्फ सेलिब्रेट करते रहो, लड्डू खाकर पेट भरते रहो, इसके लिए नहीं दिया है आपको। ये सब रिवाज लोगों ने बना दिए हैं, बट हमारे जीवन में यीशु अगर प्रथम स्थान पर नहीं है, कोई काम के नहीं है, ये फालतू रिवाज हो जाएँगे। प्यारो, कितनी मेहनत करते हैं हम, ये बनाना है ना वो बनाना है ना वो करना है। अरे प्यारो, बहुत कुछ करना है हमें प्रभु के राज्य में, उसके लिए मेहनत कब हम करेंगे? सत्रहवीं आयत में देखिए क्या लिखा है, इन्हें देखकर उन्होंने वह बात जो इस बालक के विषय में उनसे कही गई थी प्रकट की। मतलब ये इन्होंने आकर वहाँ पर बताया। कहाँ पर? चरनी में। चरनी में कौन था वहाँ पर? मरियम, यूसुफ, प्रभु यीशु, बाल यीशु और, और कोई? वो, वो, वो कहाँ पर जन्म दिया था? चरनी थी, और वहाँ पर प्राणी बैठे थे सब, वो भी थे, भैंस भी होगी, गाय भी होगी ना, क्या क्या होगा, भेड़ भी होगी ना। आप गए हो कभी चरनी में बैठना, मजा आएगा आपको, बहुत अच्छा माहौल होगा, आपको मजा आएगा। यीशु ने वो जगह पसंद की, राजाओं का राजा, प्रभुओं का प्रभु, महल नहीं चुना, इतनी छोटी जगह, इतना डाउन कैटेगरी में। अरे थोड़ी आँखें खोलिए, नजरिए को बड़ा कीजिए, तभी तो हम उससे मैचिंग करेंगे कि हाँ, ये तो परमेश्वर अपने आप को छोटा करके इस संसार में लाया है। क्यों छोटा किया है पता है? ताकि आपसे और मुझसे वो कुछ अपेक्षा कर रहे, वो उसको मिले, और वो है विश्वास। जो विश्वास इन्होंने तुरंत कर लिया। हालेलुया। हमें दस बार बोलते तब विश्वास आता है, हाँ अब मैं मानता हूँ, हाँ, अब प्रभु कुछ करेंगे, मुझे लगता है, अब मुझे लगता है मैं चंगा हुआ हूँ। पर प्रभु तो दो हज़ार साल पहले, साढ़े तीन हजार साल पहले जब ये बोला गया तब का हो चुका था, वचन तो पूरा हो चुका है।
हमें विश्वास नहीं आता है और प्रभु को प्रसन्न करना है तो विश्वास के बगैर खुश आप नहीं कर सकते हो। हालेलुया। अठारह, और सब सुनने वालों ने उन बातों से जो गडेरियों ने उनसे कही, क्या किया? आश्चर्य किया, ऐसा कैसे हो सकता है? किसी बालक का जन्म यहाँ होता है और स्वर्गदूत वहां पर एक दो प-, तीन चार माइल दूर जाके मैदान में जाके कुछ बताते हैं और वो ही यहाँ पर उनको पता नहीं है और वो यहाँ आ जाते हैं, उनको पता चलता है ये कैसे हो सकता है और यही उद्धार करता है कैसे। अरे यूसुफ और मरियम को तो पता था कि यह उद्धार करता है, बट प्रभु, प्रभु कंफर्म करता है। देखिए हालेलुया, आप दो अकेले नहीं हो, पूरा झुंड तुम्हारे साथ है। हालेलुया, आप अकेले नहीं दौड़ रहे हो, पूरा झुंड आपके पीछे आ रहा है, आपके आसपास है। अरे आपको नहीं दिख रहा है, यीशु आपके साथ चलता है। यीशु नहीं दिख रहा है, बाइबल कहता है शहीदों की भीड़ आपके साथ है। हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। शहीदों की भीड़ आपके साथ चल रही है। क्या बताएं आपको हम। कभी पतरस को देखते हैं, कभी यूहन्ना बपतिस्मा को देखते हैं। प्यारो, ये, ये है, ये समय है, आंखें खुल जानी चाहिए। समय है ना, चेंज कीजिए। अब 2023 में समय को बदलिए, यूं, यूं टर्न कीजिए। कुछ चीजें जो आपका समय फिक्स करके बैठी हुई है, अनचाही चीजें, उसको हटाइए, निकालिए, जांचिए क्या क्या चीजों ने आपको बांध कर रखा है। लिखा है न-, 19, परंतु मरियम ये सब बातें अपने मन में रखकर सोचती रही। उसको पता था ये सब तो मैं जान चुकी हूँ, ये गडरिया आकर मुझे बता रहे, प्रभु तेरा धन्यवाद, सच में ये तो कंफर्म कर रहा है कि ये बच्चा कौन है। हालेलुया। लिखा है उसको कंफर्मेशन की जरूरत नहीं थी प्यारो, मरियम को कंफर्मेशन नहीं चाहता था, पर परमेश्वर छोड़ता नहीं है। परमेश्वर अपने शब्दों को भेजकर बल देता है। हालेलुया। अमृत भाई क्या देता है? बल देता है। हालेलुया। और गडेरिया जैसा उनसे कहा गया था वैसा ही सब सुनकर और देखकर परमेश्वर की महिमा और स्तुति करते हुए लौट गए। उन्होंने, उनका रिस्पॉन्स क्या था? ये सब देखा तब एज it is जो बोला गया वैसा हुआ, तब उनका रिस्पॉन्स क्या था? महिमा और स्तुति परमेश्वर की। हालेलुया। आपने और मैंने यीशु के नाम में जो पाया है, हमारा रिस्पॉन्स क्या है? क्या हम फेस टू फेस रहेंगे प्रभु के सामने कि हम पीठ दिखाएंगे? क्या हम पीठ दिखाएंगे क्या? अरे प्रभु बाय बाय, चलो अब जाते, क्रिसमस पूरी हो गई प्रभु, कल प्रभु आपका वेट करेगा।
आपके घर के कॉर्नर में बैठने, बैठा होगा वो, देखता हूं मेरी बेटी आती है कि नहीं आती है, किस किस शर्म में, संकोच में बैठी रहती है ये। मेरा बेटा रूम बंद करके बैठता है कि नहीं बैठता है, आता है कि नहीं आता है, देखता हूँ, let me check. आपके फैसले तब पता चलेंगे प्यारों कि कितने गहराई तक आपने फैसले लिए हैं। फाइनल एक दो आयत, अ, एक दो चीजें हम समझकर पूरा करेंगे आज के वचन को। ये सब कुछ जो हुआ प्यारों, देखिए एक आयत आप निकालें, हम उसको पढ़ेंगे। मत्ती एक और बाईस, अब जल्दी निकाल के पढ़े। मत्ती एक और बाईस। यीशु मसीह का जन्म के बारे में यहाँ बताया गया है और किस तरीके से हुआ। यूसुफ, ये सब घटनाएँ तो पता है ना आपको। मंगनी हुई थी, शादी नहीं हुई थी। और यहूदी समाज में मंगनी होने के बाद शादी होती थी और शादी के बाद वो साथ में रह सकते थे। उससे पहले उनको मिलना जुलना अलाउ नहीं था, अनुमति नहीं थी। सो यहाँ पर मरियम गर्भवती हुई है और इसका पता यूसुफ को चला है। आप सोच सकते हो जिसके साथ तय होती है शादी, अगर उस व्यक्ति को पता चले कि जिससे मेरी शादी होने वाली है वो प्रेग्नेंट है, वो क्या करेगा? वो क्या करेगा? छोड़ देगा ना वो। सीधी बात है कि भाई मुझे लगता है ये कैरेक्टरलेस है, यहाँ पर चरित्र की कमी है, ये, ये रिश्ते में मैं आगे नहीं बढ़ सकता हूँ। और इसने ये सोच लिया था, बट उनको यह अनुमति थी कि ऐसे लोगों को पत्थर मार के मार डाला जाए, पर इसने ये नहीं चुना कि नहीं भाई मैं अनुग्रह युक्त रहूँगा मेरा बर्ताव, और इसने चुपके से छोड़ देना उचित समझा यूसुफ ने। पर क्या हुआ? क्या हुआ? बीस, एक और बीस। जब वह इन बातों के सोच ही में था यूसुफ, तो प्रभु का स्वर्गदूत उसे स्वप्न में दिखाई देकर कहने लगा, हे यूसुफ, दाऊद की संतान, तू अपनी पत्नी मरियम को अपने यहाँ ले आने से मत डर, मत डर, आगे बढ़ तू तो, तू जो सोच रहा है वो बात नहीं है। यहाँ पर तो गर्भवती हुई है, बट वो परमेश्वर पवित्र आत्मा के द्वारा जो चमत्कार हुआ है उसके थ्रू यह हुआ है। हालेलुया।
मरियम का इस तरीके से यीशु को जन्म देना बिल्कुल असंभव था। मेडिकल साइंस को अगर देखा जाए तो ये संभव ही नहीं है इस तरीके से जन्म हो, बट यहां पर हुआ है ये। हालेलुया। ये डिटेल में हम नहीं जाना चाहेंगे, बट यहां पर यूसुफ को दूत ने रोका, स्वर्गदूत ने जाकर, और 21 में लिखा है वह पुत्र जनेगी, आ, उससे पहले लिखा है जो उसके गर्भ में है वह पवित्र आत्मा की ओर से है। कैसे है? यहां सुनिए, ध्यान यहां रखिए, आजू बाजू मत देखिए। वह पुत्र जनेगी और तू उसका नाम यीशु रखना, क्योंकि वह अपने लोगों का उनके पापों से उद्धार करेगा। 22 में क्या लिखा है? यह सब इसलिए हुआ। बोलिए, यह सब इसलिए हुआ। क्या सब इसलिए हुआ? कि कुंवारी गर्भवती होना, यूसुफ को उसको छोड़ने के लिए आगे बढ़ना पर उसको रोका जाना, यह सब कुछ इसलिए हुआ कि जो वचन प्रभु ने भविष्यवक्ता के द्वारा कहा था वह पूरा हो। और वो कौन सा वचन था? यशायाह में ये बात लिखी है और वो 23 में आगे है कि देखो एक कुंवारी गर्भवती होगी, और ये 700-600 साल पूर्व ये भविष्यवाणी बोली थी, 600-700 साल पहले कि कुंवारी गर्भवती होगी और एक पुत्र जनेगी और उसका नाम इम्मानुएल रखा जाएगा, यीशु, जिसका अर्थ है परमेश्वर हमारे साथ है। और यूसुफ ने नींद से जाकर प्रभु के दूत की आज्ञा के अनुसार अपनी पत्नी को अपने वहां ले आया। वो ले आया आखिर में। हालेलुया। परमेश्वर का यूसुफ के जैसे लोग चाहिए। प्रभु जो बोल दे वो कर ले। गडरिये जैसे लोग चाहिए। प्रभु ने ये बोला, आंखें बंद करके विश्वास करने वाले लोग चाहिए। हालेलुया। इसलिए प्रभु ने कहा यदि कोई बच्चे के समान विश्वास नहीं करेगा स्वर्ग का राज्य। हम बहुत सारी बातों की दलील करते हैं सुनीता बहन, हम बहुत सारी दलील करते हैं, ये करना है, वो करना है, ऐसा है, ऐसा क्यों नहीं हो रहा, मुझे तो ऐसा कि ऐसा हो जाएगा, बट क्यों नहीं हो रहा है, क्यों नहीं देख रहे हम? क्योंकि हमारी नजरें कहीं और है, हमारा ध्यान कहीं और चला जाता है। दूसरी एक आयत मत्ती 2, 5 और 15, ये भी सिर्फ सेम वही बात लिखी है कि यह सब इसलिए हुआ कि भविष्यवक्ता का कहा पूरा हो। मत्ती 2:17 में भी यही लिखा है कि यह सब इसलिए हुआ कि जो कहा वो पूरा हो, जो कहा वो पूरा हो। 2:23 में भी यही लिखा है, मत्ती 2:23 में भी, जो कहा वो पूरा हो। हालेलुया। जो कहा गया वो पूरा होने के लिए है। हालेलुया।
यूस, अ, पतरस को जब नाव में वो और चेले थे, यीशु मसीह को देखकर पतरस बोला, तू कहे तो मैं, तू कहे तो मैं क्या करूं, पानी पर चल कर आऊं। और यीशु का शब्द निकला। उससे पहले वो निकलता तो क्या होता, डूब जाता। बट यीशु का शब्द आ गया, क्या हुआ, पानी और पतरस के बीच में वो शब्द आ गया, उसको थाम लिया पानी के ऊपर। हालेलुया। इसलिए प्रभु कहता है तू पानियों में से जाएगा बट वो डुबा नहीं पाएँगे। आग में से गुजरेगा बट आग की लौ तुझे जलाएगी नहीं। हालेलुया। ये प्रोमिसेस है परमेश्वर के। क्या अभी भी डरपोक रहेंगे क्या हम? अभी भी हम सोचते रहेंगे कंडीशंस ऐसी हो जाए, ऐसा कुछ हो जाए तो मैं ऐसा करूं, अरे पता नहीं पार्टनर कब मिलेगा, कब शादी होगी। अरे वेट, यूसुफ जैसा पार्टनर प्रभु आपको देगा। हालेलुया। जो कदम यीशु के पीछे चलने के लिए आगे बढ़ाएगा। हालेलुया। कीमत चुकाएगा आगे बढ़कर। हालेलुया। ये सब इसीलिए हुआ। प्यारो, कभी डाउट ना लाए, परमेश्वर विश्वास योग्य है। जो कहा है वो होकर रहेगा। उस पतरस को पता था कि इसी यीशु ने मुझे बोला था कि दाहिनी ओर जाल डाल, और बहुत सारी मछलियाँ उसको मिल गई थी। उसको पता था यीशु का शब्द क्या है। क्या आपको पता है कि यीशु का शब्द क्या कर सकता है आपके लिए? अमृत भाई क्या कर सकता है आपके लिए? क्या आपको पता है पीछे बैठे हुए, क्या आपको पता है यीशु का शब्द आपके लिए क्या कर सकता है? आपको धर लेगा वो, यूँ आप उस पर खड़े रह सकते हो, आपको वो डिगने नहीं देगा। हालेलुया। आप देखो कि नीचे जमीन नहीं है, बट आप कैसे लटके हो अदर। हालेलुया। वो ही शब्द से तो ये पृथ्वी अद्धर हवा में लटकी हुई घूम रही है। हालेलुया। ये वो शब्द है, इसमें वो पावर है जो आपको हर हालात में टिकाए रखता है, हर हालात में वो आगे बढ़ाता है प्यारो। ये वो शब्द है प्यारो। एक बार विश्वास कर लो, आप अद्भुत कामों को देखोगे। यहां पर लूका रचित सुसमाचार पहला अध्याय, जब स्वर्गदूत ने मरियम को जाकर 34वीं आयत में बोला, मरियम ने लिख-, बोला कि आ, स्वर्गदूत से कहा, यह कैसे होगा कि मैं तो कंवारी हूं, अभी तक मैं किसी पुरुष के संपर्क में आई नहीं हूं और मुझसे बच्चा जन्म हो, ऐसे कैसे संभव हो सकता है? बट क्या लिखा है यहां पर देखिए, गजब की बात यहां लिखी है। यह कैसे होगा? बोलिए, यह कैसे होगा? मेरी उन्नति कैसे होगी? हाँ, किसी को भूख ही नहीं है उन्नति की। आप पाप में पड़े रहना चाहते हो? आप सदोम और अमोरा में रहना चाहते हो? वहां पर तो आग आने वाली है, भस्म करने वाली। आप कहां निकलना चाहते हो? बाहर आना चाहते हो कि नहीं? प्रभु निकाल सकता है। पर उसके शब्द को देखिए, यहां क्या लिखा है। स्वर्गदूत ने उसको उत्तर दिया, कैसे होगा? पवित्र आत्मा तुझ पर उतरेगा। यही शब्द यीशु मसीह ने बोले थे।
चेलों को कि पवित्र आत्मा तुम पर आएगा। कहां आएगा? तुम पर आएगा और तुम गवाह बन जाओगे, सामर्थ के काम तुम्हारे द्वारा हो जाएँगे। हालेलुया। आपको और मुझको यीशु को सिर्फ खोखली बातें, यीशु की खोखली बातें नहीं बोलनी है। आपके ऊपर पवित्र आत्मा भी आएगा और सामर्थ के चिन्ह और चमत्कार भी प्रभु करेगा। आपको फिक्र करनी नहीं पड़ेगी, अरे ये लंगड़ा कैसे खड़ा होगा। आप यीशु का नाम दोगे, वो लंगड़ा चलने लगेगा। प्यारो, हालेलुया। लिखा है कि पवित्र आत्मा तुझ पर उतरेगा और परम प्रधान की सामर्थ तुझ पर छाया करेगी। क्या उतरेगा? पवित्र आत्मा और सामर्थ छाया करेगी। हालेलुया। बोलिए, पवित्र आत्मा उतरेगा और सामर्थ छाया करेगी। पवित्र आत्मा उतरेगा, बोले पवित्र आत्मा उतरेगा और सामर्थ छाया करेगी, सामर्थ छाया करेगी। पवित्र आत्मा उतरेगा। अब ये पकड़ लो कहां उतरता है वो। आप शब्दों को पकड़ना सीख लो, प्रभु के शब्दों को इन वचनों में से। मरियम ने शब्दों को पकड़ लिया। पता है इसकी आयु कितनी थी उस समय? यहूदी समाज में सोलह, ज्यादा से ज्यादा सत्रह तक उनकी शादी हो जाती है। ये करीब पंद्रह के आसपास आयु थी। यहाँ की जवान लड़कियों को चैलेंज है, आपको, आपको आपकी वर्जिनिटी पर चैलेंज है, ये आपकी कौमार्यता पर चैलेंज है। ये जो जवान लड़के बैठे हैं ना, आपके ऊपर चैलेंज है ये कि अपने आप को कितना पवित्र रखते हो आप। पवित्र आत्मा उतरा उतरा, कैसे उतर आएगा? हम तैयारी नहीं है, हमें पवित्रता की कोई पड़ी नहीं है। हम जो जी में आया देख लिया, मजे मार लिए और मुंह हटा लिया, जैसे कुछ हुआ ही ना हो। परमेश्वर ने सब देख लिया होता है। अब किसको मूर्ख बना सकते हो? अपने आप को तो धोखा दे नहीं सकते हम, और प्रभु को भी नहीं दे सकते, तो हम किसको धोखा दे रहे प्यारो? लिखा है अड़तीस, मरियम ने कहा, देखिए मरियम ने कहा, यह रिस्पॉन्स आज हमसे प्रभु चाहता है। बोलिए, मरियम ने कहा, देख मैं प्रभु की दासी हूं, मुझे तेरे वचन के अनुसार हो। ओ हालेलुया। और तब वो कंसीव हुई। अगर वो बोलती नहीं नहीं मैंने किसी और को, मैं तो पंद्रह चौदह सोलह साल की हूं, मैं ये काम कैसे कर सकती हूं, मेरी बहनों, छोटी बेटियों, आपको लगता है ये कैसे हो सकता है, बट पवित्र आत्मा सब करवाता है। जब पवित्र आत्मा आपके ऊपर आता है ना, आपको पवित्रता में चलने के लिए फैसले लेने पड़ते हैं, बट वो फैसलों में वो चलाता है, सामर्थ वो देता है, वो अटल वो रखता है, खड़ा वो रखता है आपको किसी भी हालात में, किसी भी परीक्षा और परीक्षण में। Hallelujah, hallelujah. तैयार है क्या ऐसी लाइफ प्रभु को अर्पण करने के लिए? प्रभु को आपका अर्पण चाहिए। स्वर्ग ने तो अपना अर्पण दे दिया है, पहला यीशु, पहला आगमन, उपहार दे दिया है। क्या दे दिया है? उपहार दे दिया है। यीशु हमारे लिए उपहार बन गया, उद्धार का, पापों की माफी का उपहार बन गया है वो। हालेलुया। अब हम क्या देंगे? बर्थडे पर जाते हैं ना कुछ लेकर, ख्वाहिशें होती है कि कुछ तो दूं मैं। वो बोलते हैं वो गुजराती में कि फूल नहीं तो फूल नहीं, પાંખડી કે દાંડી કે ઝાડ કે વેલો જે આપવું હોય, નહીં તમારા તમારી મરજી, ઝાડ ઉખાડીને આપો હોય તો આપી દો તમે તમારે, पर दो प्रभु को खाली हाथ ना रहो, खाली हाथ नहीं जाओ, प्रभु को कुछ देकर जाना। आज ऑफरिंग बॉक्स की बात नहीं कर रहा हूं मैं, प्रभु को कुछ देना मतलब आपके फैसले देकर जाओ, आप आपकी पवित्रता के लिए अड़े खड़े रहने के फैसले लेकर जाओ, सेवकाई को लेकर फैसले लेकर जाओ। आज यहां से गडेरियों के समान अड़ा और खड़ा रहूंगा, प्रभु तेरी बात को तुरंत मैं मानूंगा, तुरंत मैं कदम उठाऊंगा, तुरंत मैं चलूंगा, मैं कोई डाउट नहीं करना चाहता हूं। मुझे यह दिखता है और कुछ नहीं दिखता है। और जब आपको प्रभु के पीछे चलना है ना, सिर्फ ये देखकर चलना पड़ेगा, ऐसे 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 चलोगे आप, आजू बाजू नहीं देखना है, देखे तो गए काम से। बहुत डिस्ट्रैक्शंस है प्यारो, आप भटका दिए जाओगे। देखिए आपकी नजरें यहां गड़ी रहनी चाहिए। सुनीता बहन गड़ी रहे नजरें, नहीं तो सब कुछ निकल जाएगा हाथ से। आप, आप अपने घर को बचाना चाहते हो, नजरें बाहर नहीं, यहां लाइए। पुलिस वाला नहीं बचाएगा आपको, पुलिस को जो पुलिस बनाता है ना वो बचाएगा आपको। चौकीदार का जागना व्यर्थ है अगर यीशु सुरक्षा न करे। 127 दो ये कहता है भजन। उसको वहां पर खड़ा करने वाला, जगाने वाला, पहरा देने वाला तो यीशु है। आप और मैं परिवार की सुरक्षा कर लेंगे एक संडे नहीं, नहीं आकर चर्च में। हाँ, क्या समझते हैं हम यीशु को? कितने अर्पण देना चाहते हैं आज की पूरा साल 52 रविवार मेरे प्रभु के। और मैं देखना चाहता हूं आज तो हाथ ऊंचे देखना चाहूंगा मैं। और कितने देना चाहते हैं आज मैं देखना चाहता हूं। 52 रविवार मेरे प्रभु के। यस, 52 रविवार मेरे प्रभु के। हालेलुया। यस, देख रहे प्रभु, मैं कोई फोटो नहीं लूंगा, वैसे ऑनलाइन है सब, पर प्रभु ने आपकी फोटो निकाल ली है।
बावन रविवार मेरे प्रभु के। बोलिए बावन रविवार मेरे प्रभु के। यस, अरे तिरपनवा भी प्रभु ऐड कर दे तो वो भी प्रभु का है ना। आमीन, हालेलुया। बट मैं आऊंगा, बोलिए मैं आऊंगा प्रभु, तुझे अर्पण दूंगा, तुझे आराधना देने आऊंगा मैं, तुझे अर्पण चढ़ाने आऊंगा मैं, मेरे जीवन का, मेरे शरीर का, मेरी श्रेष्ठ चीजों का मैं विश्वास करूंगा, मैं संदेह नहीं लाऊंगा। मैं विश्वास करता हूं कि परमेश्वर तू विश्वास योग्य परमेश्वर है, तू जो बोलता है वो होकर रहता है, तूने जो कहा है वो होगा। मेरा जीवन में मुझे लज्जित नहीं होना पड़ेगा, तू मुझे समाज में लोगों के सामने लज्जित होने नहीं देगा तू। ओ हालेलुया। इसी मरियम को जो लोग कैरेक्टरलेस बोलते थे, उसी मरियम को परमेश्वर ने बोला, ओ तुझे धन्य कहेंगे लोग। Hallelujah, hallelujah, oh yes, hallelujah. हाथ उठाकर कहे, अगर आप वचन को पकड़ लोगे, एक वचन को पकड़कर खड़े रह जाओगे, आपको हिलने नहीं देगा। प्रभु आपको आशीषित स्थान पर बनाकर रखेगा। बट आपका दायरा आपको बनाकर रखना पड़ेगा कि मैं इसमें बना रहूंगा, इससे बाहर, वचन से बाहर मेरा दायरा नहीं है, वचन के अंदर मेरा दायरा है। मैं ये मेरी मूवमेंट, मेरा उठना बैठना तेरे लोगों में होगा प्रभु, जहां तू उठता बैठता है परमेश्वर, मेरा उठना बैठना वहां नहीं होगा जहां पर संसार और दुष्ट शक्तियां आती है और लोगों को हिलाती है, खत्म कर देती है, उनका सब कुछ छीन कर चली जाती है, उनकी अच्छी आदतें छीन लेती है, उनकी वर्जिनिटी छीन लेती है, उनकी शरीर की हर एक चीजों को खत्म कर देती है। और आज परमेश्वर चाहता है कि परमेश्वर को कोई ऐसा व्यक्ति मिल जाए यहां जो यूसुफ के समान, गडरियों के समान तुरंत कदम उठाने वाला बन जाए। ओ प्रभु आपको उठाना चाहता है। आई, I can see, मैं बहुत कुछ लोगों को देख रहा हूं यहां पर। हालेलुया, री बाला मा शेंदा राबा। ओ परमेश्वर चाहता है प्यारो कि परमेश्वर आपके जीवन के द्वारा महिमा पाए। क्या तैयार हो आप? क्या तैयार हो? बिजनेस भी संडे को बंद रखना पड़ सकता है, कोई खास दिन रखा जाएगा, उस दिन उपवास भी करना पड़ सकता है। करोगे क्या? मैं आमने सामने बात कर, साफ बातें करोगे क्या? सच में प्यारो, हम सिर्फ क्रिसमस मनाने वाले लोग नहीं है, हम प्रभु यीशु को सेलिब्रेट करने वाले। और यीशु को सेलिब्रेट रोज किया जाता है, सिर्फ क्रिसमस पर नहीं सेलिब्रेट किया जाता है। ये तो पूरी दुनिया ने साथ मिलकर करे तो हम इस खुशियों में, हमें एक मौका मिला है उसकी महिमा करने का, उसकी भक्ति, उसकी आराधना करने का, उसको समर्पण देने का एक मौका हमें मिला है और इसलिए हम जुड़ रहे हैं। हालेलुया। परमेश्वर चाहता है कि उसके समान फॉलो हो। मरियम, यूसुफ, चरवाहे है, ये सब लोग आप देखो फॉलो इनको, इन अब मैं इसीलिए बोला आपको लूक और मत्ती दोनों के पहले दो अध्याय पढ़ना, कैसे परमेश्वर ने इनके कदमों को अगुवाई किया है।
जब आपका इरादा साफ होगा, बोलिए मेरा इरादा साफ होगा, परमेश्वर को खुश करने का होगा, तो प्रभु मेरी अगुवाई करेगा। आमीन। यस, आप मरियम के बारे में पढ़ोगे देखोगे, यूसुफ के बारे में पढ़ोगे देखोगे, चरवाहों के बारे में पढ़ोगे देखोगे, इवन वो मंजूसी जो लोग हजारों माइल दूर से आए थे, जो प्रभु को ढूँढने वाले लोग थे, ये विद्वान लोग थे जो आकाश में जो चीजें चेंज होती है, ग्रहों नक्षत्रों की स्टडी करने वाले ये लोग थे। उनको हज-, कुछ सालों पहले पता चल गया था और दानियल नबी के द्वारा इनको पता चला था कि ऐसा कुछ होने वाला है। सारी गिनती दानियल को इतना विजडम से प्रभु ने भरा था कि सब कुछ खोल के रख दिया था उसके आगे कि अंत भी कैसे होगा, सब कुछ था। और दानियल के द्वारा उनको पता चला, वो तब से वेट कर रहे थे कि कुछ चेंज होगा, आकाश में बदलाव आएगा, बदलाव आएगा। और ये मंजूसी जब बदलाव आ गया, उनको पता चल गया कि अब समय आने वाला है, वो वहाँ से निकल पड़े। तीन नहीं थे प्यारो, बहुत ज्यादा थे। दिखाए तीन जाते बट तीन से ज्यादा थे ये। और सिर्फ एक जगह से नहीं, दूसरे अलग-अलग दिशाओं में से ये लोग आए थे प्यारो। हालेलुया। हमारा परमेश्वर जो लोग जी-, उनको ढूंढते हैं ना, उनको मिलता है। बट जो लोग संसार में कुछ ढूंढते हैं ना, उनको संसार की चीजें मिलती है, यीशु उनसे छूट जाता है। अब ये आपका फैसला है, यीशु को पकड़े रखना या संसार की वस्तुओं पर लोभ रख के उसके पीछे दौड़ते जाना। आपको अच्छे लड़के की बात आ जाएगी और लट्टू हो जाएँगे कुछ लोग, पर ये नहीं देखेंगे तब कि ये बात आई है वो प्रभु को कितनी प्यारी लगती है कि नहीं, प्रभु को भाती है कि नहीं। आँखें बंद करके मत दौड़ जाना प्यारो, क्योंकि आपका भविष्य बहुत कीमती है। लाखों करोड़ों लोगों के लिए आपकी फ्यूचर बहुत कीमती है। यूँ ही आँखें बंद करके फैसले अपने लाइफ पार्टनर को लेकर कभी मत लेना। मैं प्रभु के आत्मा के बोझ में ये बात बोल रहा हूँ। यहाँ पर परमेश्वर ने उनकी अगुवाई की है, हर मौके पर अगुवाई की है, उनके जोखिमों से बचाए। जब उनको पता चला कि यहाँ पर हुक्म जारी कर दिया है, दो साल से ज्यादा, दो साल तक के जो बच्चे उनको मार डालने का हेरोद ने, तब रात में ही वहाँ पर यूसुफ को फिर से प्रभु ने जाके बोल दिया, स्वर्गदूत ने, यहाँ से निकल और मिस्र चला जा। प्रॉम्प्ट डायरेक्शन प्रभु आपको देगा, तुरंत आपको प्रभु बताएगा, सपनों के द्वारा व्यवहार कर। तैयार है आप लोग? आपका इरादा साफ रखना, मुझे 2023 में कई लोगों को, भीड़ को लेकर आना है। बोलिए मुझे भीड़ को लाना है। यस, आमीन, हालेलुया। और जब इरादा साफ रहेगा आपके कदम भी आगे होंगे। सिर्फ इरादे नहीं पर कदम भी बढ़ाने, गडेरियों की माफी, कदम बढ़ेंगे, अद्भुत काम होते हुए देखेंगे। हालेलुया। आइए परमेश्वर के आगे अपने आप को रखते हैं, समर्पित करते हैं।
चरवाहों ने जो चुनाव उनका किया गया कि भाई इनको पहले खबर दिए जाए, उन्होंने अपने चुनाव को साबित करके दिखाया कि तुमने कोई गलत चॉइस नहीं की है परमेश्वर। अपनी चुनाव को साबित कीजिए। धर्मिष्ठा बहन, अपने चुनाव को साबित कीजिए। प्रभु ने आपको चुना है, साबित कीजिए, साबित कीजिए प्रभु तूने मेरी चॉइस गलत नहीं की है। I am the right person, मैं, मैं सही, मैं ही वो व्यक्ति हूँ जिसको तूने चुना है। गडेरियों की मैं, मैं वही व्यक्ति हूँ जिस पर तेरी नजरें अभी भी है। और तैयार हो जाए, प्रभु आपका, प्रभु का आत्मा आपसे व्यवहार कर रहा है। री बाला बा शानदारा बारा बारा बा। ओ हालेलुया। परमेश्वर चाहता है प्यारो कि आपकी सिर्फ सेलिब्रेशन ना हो, यीशु से ये मुलाकात हो जाए। प्रभु चाहता है ये मुलाकात ऐसी हो जाए कि जो आपके साथ हमेशा के रिश्ते में बाँध कर रख दे आपको। हालेलुया। प्रभु, प्रभु बोल रहा है आज, अपने दिल को खोलिए, अपने दिल को खोलिए और प्रभु से कहिए, परमेश्वर मैं ये रहा, मैं तैयार हूँ, मैं तैयार हूँ जिम्मेदारी अदा करने, मैं तैयार हूँ प्रभु तेरे लिए बोलने को। आप मत सोचिए कि मैं क्या बोलूँगा, कैसे बोलूँगा। बाइबल में लिखा है कि उस समय शब्द आपको दे दिए जाएँगे। शब्द आप बना नहीं सकते हो, शब्द आते हैं। शब्द आत्मिक दुनिया में से आते हैं, शब्द स्वर्ग में से आते हैं, क्योंकि शब्द ही परमेश्वर है। और शब्द लाने के लिए वो जो आदि में था वो शब्द काम करता है, वो पवित्र आत्मा काम करता है, वो स्वर्गीय शब्दों को आपके मुँह के द्वारा बुलवाएगा। लिखा है कि ज्ञानी की जुबान चंगाई लाती है। आपका बोलना लोगों के अंदर छुटकारा, चंगाई भरपूरी ला सकता है प्यारो। हालेलुया। री बाला बा शानदारा बारा बा। धन्यवाद परमेश्वर, धन्यवाद प्रभु, आपने तरस खाया प्रभु, आपने तरस खाया। धन्यवाद परमेश्वर। प्रभु आपने मरियम और यूसुफ को इतना भारी असाइनमेंट देकर अकेला नहीं छोड़ दिया परमेश्वर, आप उनके साथ साथ हर कदम पर रहे। ओ प्रभु, आपने उनको दर्शन दिया, आपने उनसे बातें की परमेश्वर, आपने उनके स्टेप को ऑर्डर किया परमेश्वर, उनके स्टेप को, उनके कदमों को सेट किया परमेश्वर। क्या आप चाहते हो कि आपके कदमों को प्रभु सेट करे? कि आप चाहते हो कि आप अपने कदमों को सेट करो? आपका चुनाव है कि प्रभु आपके कदमों को सेट करे या तो आप खुद करें। आप तय करें आपके फैसले कौन लेगा। आपके फैसले आप खुद लोगे कि आपके फैसले प्रभु यीशु मसीह लेगा।
कौन लेगा फैसले? आपका समर्पण बताएगा प्यारो। भले ही आप आज बोल दो, बट आने वाला कल वो साबित कर देगा कि आपने कैसा समर्पण किया है। मैं चैलेंज करता हूं आपको, आपकी चॉइस को, आपके चुनाव को आप साबित कीजिए, करके दिखाइए। प्रभु तूने मुझे यूं ही तेरा नाम नहीं दे दिया है। आपकी पूर्वज कहां थे और आप कहां हो? Why are you here? क्यों आप यहां पर हो? क्यों ये शब्द आप सुन रहे हो? क्यों ये शब्द आपके कानों में जा रहे? क्यों, क्यों, क्यों? It is a well organized time by heaven. आपको प्रभु गलती में नहीं चुन बैठा है। उसको पता है कि आपके द्वारा वो क्या करना है, करने वाला है। वो आपको नहीं पता है कि मुझसे प्रभु क्या कर सकता है। और इसीलिए शैतान के झूठ से पहले तो बाहर आ जाओ। आज अपनी जिंदगी से बाहर आओ। ओ प्रभु यीशु ने स्वर्ग छोड़ा, आप अपने स्वर्ग को छोड़ो आज। यस, अपने कंफर्ट जोन को छोड़ो, अपने स्वर्ग को छोड़िए और आइए इस संसार में साबित कीजिए कि आप परमेश्वर की संतान हो। परमेश्वर ने आपको चुना है। परमेश्वर ने आपको इसीलिए यहां पर लाया है कि परमेश्वर आपके जीवन के द्वारा महिमा पाए, उसकी सच्चाई आपके जीवन से बाहर आए, उसकी लाइफ, यीशु की लाइफ आपकी लाइफ से बाहर निकले और नदी के समान बहे। इसीलिए परमेश्वर ने आपको चुना है। ओ गलती कर चुके हो, पश्चाताप करके समर्पित हो जाइए। प्रभु ने उस उड़ाव बेटे की गलती को तब क्षमा किया, वो तैयार था उसको स्वीकार करने के लिए, बट तब उसको उसका वापिस मिला जब उसने पश्चाताप किया और अपने कदमों को बढ़ाकर पिता के पास लेकर आया अपने आप को। आज आप दुनिया में जहां भी खोए हो, अगर आपको लग रहा है यहां कोई ऐसा बैठा है, अगर आपको लग रहा है I am, मैंने दुनिया में बहुत वेस्ट कर दिया मेरा समय, मेरी जवानी को वेस्ट की, मेरी आदतों को वेस्ट कर दिया, मेरी अच्छी चीजों को खत्म कर दिया मैंने, आपको पश्चाताप हो रहा है तो आज ये मौका है आपके लिए, अपने आप को सौंप दीजिए। वो ही स्वर्गदूतों का दल जो इस संसार में 2000 साल पहले वहां पर प्रभु की महिमा कर रहा था, आपके पश्चाताप से आज स्वर्ग में वो आनंद करेंगे। क्योंकि वचन में साफ कहा है कि यदि कोई पापी पश्चाताप करेगा तो स्वर्ग में उसके लिए दूत पश्चाताप वो आनंद मनाते हैं।
हालेलुया। रीबा मा सांथा बारा बालाबा रे बेशे बेने खथा बाराबा से खेली लांत्रो रीबा शांतारा बाराबा। तैयार हो जाइए, तैयार हो जाइए कि पवित्र आत्मा आपके ऊपर उतरे, छाया करे, सामर्थ आपके ऊपर उतरे, ताकि आपको बड़ा असाइनमेंट पूरा करने की ताकत मिल जाए। 2023 में भीड़ इकट्ठा करने की ताकत प्रभु आपको देगा, प्रभु हमें देगा, हमारी कलीसिया को देगा। प्रभु के पीछे चलकर कीमत चुकाने की ताकत प्रभु आपको देगा। हो सकता है बहुत कुछ आपको छोड़ना पड़े, हो सकता है बहुत सारे लोगों को आपको निराश करना पड़े, बट उन फैसलों से परमेश्वर ज्यादा खुश होगा। मरियम और यूसुफ ने तय कर लिया था, प्रभु ने जो सौंपा है पूरा करके ही रहेंगे, पूरा करके ही रहेंगे। ये 9 महीने भले दुख उठाना पड़े उठाएँगे, तकलीफ झेलनी पड़े झेलेंगे, पर प्यारो यीशु वफादार है, वो वफादार साथी है, नहीं छोड़ेगा वो आपको। वो मझदार में आपको छोड़ के नहीं चला जाएगा, वो आग में भी साथ में रहेगा, वो पानी में भी साथ में रहेगा, और वो भीड़ में भी आपके साथ चलेगा। आप भले भीड़ में अपने आप को अकेला फील कर रहे हो, बट वो आपके साथ रहेगा। तय कर लो मेरा समर्पण क्या होगा, तय कर लो आपका समर्पण क्या होगा। आपके कुंवारेपन को बचा के रखिए जवान बहनें, भाई बहन, लड़के लड़कियाँ। कोई भी जवान लड़का लड़की आपसे खिलवाड़ नहीं कर सकता है। You are precious child. परमेश्वर की महिमा आपके शरीर के द्वारा होगी, शैतान की नहीं होगी। आज क्रिसमस के दिन यीशु आपको दिया गया स्वर्ग से। आप यीशु को क्या दोगे? कितने फैसले दोगे आप? कहे प्रभु से मैं ये छोड़ना चाहती हूँ, जो आपकी संघर्ष है, जिस पाप को आप छोड़ना चाहते हो। अगर आपको म-, आपका प्रभु का आत्मा कह रहा है, आप घुटनों पर भी आके बोल सकते हो, प्रभु मैं ये चीज आज से छोड़ रहा हूँ। आपकी कमजोरी प्रभु के आगे रखिए, पवित्र आत्मा उतरेगा, सामर्थ उतरेगी, आपकी कमजोरी आपका जोर बन जाएगा। पवित्र आत्मा आपकी बिगड़ी हालात को बदल के रखेगा। आप वेट ना करें कि ये कुछ बदले, ऐसा हो जाए फिर मैं कुछ करूँगा। आप फिर फिर करते रह जाओगे, आप दुनिया में कहीं खो जाओगे प्यारो। आपके फैसले त्वरित और तुरंत प्रभु के सामने रखिए और लिख दीजिए डायरी में, नोट में, बाइबल के लास्ट पेज में, मेरा यह फैसला इस क्रिसमस में।
प्रभु, मेरा प्रभु को अर्पण। 2022 की क्रिसमस में मेरा प्रभु को अर्पण, ये टाइटल बनाकर लिख दीजिए। बावन रविवार प्रभु के आराधना में मेरे हाथ ऊपर, आराधना में बोलना नहीं पड़ेगा। रविवार के लिए मैं प्रार्थना करूँगा, ये फैसले लीजिए। आकर चर्च में आकर मैं प्रेयर में रहूँगा, मैं प्रभु के दासों के लिए प्रार्थना करूँगा। कौन से? मैं आपको बोलता हूँ, फैसले ढेर सारे हैं। मैं मदद करूँगा संडे चर्च में, मैं हेल्प करूँगा, मैं मीडिया टीम में हेल्प करूँगा, मैं वॉलंटियर्स की हेल्प करूँगा, मेरे शरीर से मैं खर्चाऊंगा। मुझे जो वरदान दिए हैं वो, वो मैं प्रभु को अर्पित करूँगा। मुझे गाना आता है, आज के बाद फिल्मी गाने में नहीं गाऊँगा मैं। मेरी जुबान को मैं पवित्र रखूँगा। आज के बाद इस जुबान पर वही होगा जो प्रभु को पसंद है। दाऊद कहता है मैं अधिक से अधिक स्तुति करता जाऊँगा, स्तुति बढ़ती जाएगी। प्रभु से कहे मैं दिन में तेरा धन्यवाद करूँगा, स्तुति करूँगा। ओ प्रभु से कहे, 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 कुछ तो कहे, खाली हाथ न जाए। ओ सिंपल, ओ रिचुअलिस्टिक क्रिसमस से बाहर आ जाए आज। पवित्र आत्मा आप पर उतरने के लिए प्रबल है। और रमा से बेने पे खेले बरवस से लिखा बासान था खोरो या सेंदे। पवित्र आत्मा तैयार है प्यारो आपको बल देने के लिए। वो आपका बल बनेगा, वो आपका पीठ रक्षक बनेगा। आपके खिलाफ साजिशें मिट जाएगी। आपके खिलाफ उठने वाले लोग आप नहीं देख पाओगे प्यारो। आपके खिलाफ केसेस करेंगे, वो केसेस गायब हो जाएँगे। परमेश्वर आपकी लड़ाइयों को लड़ेगा, आप उसकी लड़ाई को लड़े। आत्मिक हथियार उसने दे दिए हैं, लेकर लड़े। परमेश्वर आपको क्या बनाना चाहता है? कहे प्रभु से, मुझे 2023 में तू क्या रूप देना चाहता है? मैं आज क्रिसमस के दिन में तुझे अर्पण करता हूँ। तू मुझे बना, तू मुझे उठा और मुझे बना। यीशु तूने सब कुछ मुझ मेरे लिए दे दिया, कुछ भी नहीं छोड़ा प्रभु। अपना मान भी दे दिया तूने, अपना सम्मान दे दिया प्रभु तूने। क्या आपका मान सम्मान यीशु के मान सम्मान से कीमती है क्या? क्या आपका मान सम्मान यीशु के मान सम्मान से कीमती है क्या? आपको लगता है आपकी इंसल्ट हो रही है? वो होने दीजिए, प्रभु के लिए खुश रहिए। होने दीजिए, प्रभु के लिए कीमत चुका है। हो रे बलियांसा खरा भरा रे बे बे शेंद्रे बे मासा खोलो बोरियांसा ना पवित्र आत्मा और बेशिबाना मसांदारा बाला। आप कहे आज मेरे पीछे दुआ करें, जिन्होंने अपने आप को इस क्रिसमस के दिन यीशु को कुछ देने के लिए अपने आप को दिया है, मेरे पीछे ये प्रार्थना करें। आपके फैसले आपने प्रभु को सुना दिए हैं, बट आप ये दुआ करके अपने समर्पण को एक ऑफरिंग के रूप में प्रभु के आगे रख सकते हो आज। हे परमेश्वर पिता, मैं धन्यवाद करता हूं कि तूने मेरे लिए स्वर्ग छोड़ दिया, अपने आप को प्रभुता से दासत्व में ला दिया, छोटा किया, नम्र किया। मैं धन्यवाद करता हूं प्रभु। आज मैं अपने आप को तेरी योजना में शामिल कर लेने के लिए तुझसे विनती करता हूं। हां, मैं हट गया था तेरी योजना से, मैं दूर गया था, दूर गई थी, पर आज मैं पश्चाताप करता हूं। मेरा दिल आज प्रभु यीशु के लिए खोलता हूं। प्रभु यीशु मेरे जीवन में आओ। प्रभु यीशु मेरा समर्पण मैं तुम्हें करता हूं। तूने अपने आप को दे दिया है, आज मेरी बारी है प्रभु, मैं अपने आप को तुझे देता हूं। मेरी इच्छाएं, मेरे विचार, मेरा समय, मेरी आदतें, मेरे शौक, मेरा सब कुछ प्रभु तेरा है। आज से इन सब बातों पर अधिकार तेरा चले, मेरा नहीं, मेरा नहीं, सिर्फ तेरा अधिकार चले। मैं अपने आप को तुझे दे देता हूं। हालेलुया। वो वफादार विश्वास योग्य प्रभु आपके साथ खड़ा है। आपके फैसले आपने लिए हैं, वो आपका साथी बनकर, आपका राइट हैंड बन के आपके बाजू में खड़ा है। यस, यस, हालेलुया। मैं, मैं उन आग को यहां पर देख रहा हूं। यस, ओ आग की ज्वाला को आप आपके बाजू में खड़े होते हुए देख रहा हूं। यस, रिम बे मा शे दे बे सिखाला बा संदारा बा। बहन, आपके प्रश्नों को प्रभु जला रहा है। यस, आपके फैसलों ने आज ही काम तमाम किया है। यस, और बला मा शांतारा बाराबा। ओ हालेलुया, धन्यवाद, धन्यवाद, धन्यवाद प्रभु। अपने फैसले पर डटे रहना, अड़े रहना, मांगे पवित्र आत्मा, पवित्र आत्मा मुझ पर आ, पवित्र आत्मा मुझ पर आ, मुझे सामर्थ्य से भर दे प्रभु। मेरे फैसले पर अड़े खड़े रहने के लिए तेरी ताकत आज मुझे दे, तेरी शक्ति मुझे दे।
तेरी आग मुझे दे, तेरी फायर मेरे दिल में रहे। ओ कभी ना बुझे ये फायर। रेमने में शके दे बला बस शके बरोबो रेब दखडानी अंदर बला बस शकेरा। ओ यस, तुरंत आज्ञा पालन करने की सामर्थ पवित्र आत्मा प्लीज डैडी। ओ यीशु के नाम में हर एक डाउट को यीशु के नाम में, ओ catch fire right now, catch fire, every doubt catch fire right now यीशु के नाम में। जले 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 भविष्य का डर यीशु के नाम में कैच फायर, जल जाए यीशु के नाम में। हालेलुया। ले बाबा राबा शखा बांदराबा। ओ यीशु अभी चरनी में नहीं है। ओ अग्नि समान उसकी आग की ज्वाला समान उसकी आंखें हैं। रे बे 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 बराबा शखा रबा रबा। ओ महिमावंत यीशु वापिस आने वाला है। वो चरनी में पड़ा हुआ यीशु नहीं है, बेबस और लाचार। ओ हालेलुया। स्वर्ग की सेना उसके साथ खड़ी थी, जैसे उसके साथ थी वैसे आपके साथ रहेगी। पूरा दल आपके साथ रहेगा। हालेलुया। ओ हालेलुया। स्वर्गीय दूतों के लिए धन्यवाद करें, ताली बजाए। यस प्रभु धन्यवाद तेरे दूतों के लिए पिता। और इस जगह पर प्रभु तेरे दूतों को तू लाया पिता, धन्यवाद परमेश्वर। Thank you, thank you, thank you परमेश्वर, धन्यवाद प्रभु। तू, तू इन लोगों के साथ रहने का वचन दे चुका है प्रभु। तूने कहा है कि मैं तुझे न छोड़ूंगा न त्यागूंगा, मैंने तो तुझे मेरी हथेली में खोद कर रखा हुआ है। ओ मैं कैसे तुझे भूल सकता हूं? कभी मत सोचना, कठिन मौके आएंगे आपके लिए लाइफ में। कोई आपको भूल, भूल जाए, याद रखे ना रखे, यीशु ने खोद कर रख लिया है, वो तो कभी नहीं भूल सकता है, वो तो कभी नहीं भूल सकता है। वो वफादार है, वो विश्वास योग्य है और जो कहता है वो करके दिखाता है। हालेलुया। प्रभु से कहे, प्रभु मेरा चुनाव सही हुआ है। बोलिए, मेरा चुनाव सही हुआ है। तेरे राज्य में मुझे सही लाया गया है, तेरी योजना में मुझे लाया गया है, ताकि तेरे लिए इस दुनिया में मैं खड़ा रहूं, इस दुनिया में तेरी महिमा करूं। और धन्यवाद करें प्रभु का, आपके चुनाव के लिए प्रभु का धन्यवाद करें। जैसे मरियम और यूसुफ को प्रभु ने चुन लिया, जैसे गडेरियों को चुन लिया, प्रभु ने आपको भी चुन लिया है। ओ बैठे रहने के लिए नहीं, कदमों को बढ़ाने के लिए, बड़े कामों को देखने के लिए, शत्रुओं को भगाने के लिए, शैतान शत्रु की चालों को नाकामयाब करने के लिए परमेश्वर ने आपको चुना है। शत्रु हड्डी चमड़ी लहू मांस नहीं है, शत्रु अंधकार की अनसीन अदृश्य शैतानिक शक्तियां हैं जिनसे हमारी लड़ाई है। और बाबा शानदार बाबा प्रभु आज हम प्रार्थना करते हैं, हम ये कभी ना भूलें कि तूने अपना पूरा पूरा दे दिया है।
आखिरी मौके तक प्रभु सब कुछ तूने सब कुछ पूरा किया, और उतना ही नहीं, तूने बिल्कुल समय पर पूरा किया। हमें, मुझे, प्रभु के दास पास्टर क्रिस्टोफर को, पास्टर हितेश को और सभी दासों को तू अनुग्रह दे परमेश्वर। हमारी वॉलंटियर्स टीम को अनुग्रह दे परमेश्वर। मीडिया टीम को अनुग्रह दे, जिन्होंने फैसले दिए उन सबको तू अनुग्रह दे। हम अंत तक टिके रहे और हम आपके समय के अनुसार काम करें प्रभु। आपके समय में जो आपने पूरा किया वैसे ही हम भी पूरा करने वाले बने प्रभु। आज रिसीव करें उस ग्रेस को, रिसीव करें उस ग्रेस को, ओ उस अनुग्रह को प्राप्त करें। वो अनुग्रह को ले लो प्यारो, वो आपके लिए है। वो जुड़ जाएगा आपके साथ आज। वो, वो आपको पुश बैक करेगा, आपको, आपको उठाएगा, आपको नींद में से उठाएगा। ओ आपकी कमजोरी में वो सामर्थ भर देगा। वो, वो ग्रेस है ये। वो आपको निकम्मा नहीं छोड़ेगा। आप निकम्मे रह ही नहीं सकते हो। आप बहुत काम के लोग हो। आप प्रभु के राज्य में बहुत काम के लोग हो। आपकी उपस्थिति भी बहुत काम की है। ओ छोटी बहनें, छोटे बच्चे हो, आपकी उपस्थिति बहुत काम की है, क्योंकि आपके साथ आप दूत को लेकर आते हो। कभी भी एब्सेंट मत रहना। संडे स्कूल चिल्ड्रन कभी भी एब्सेंट मत रहना। ओ आपके साथ आप दूतों को लेकर आते हो और भारी महिमा उतरती है और उस महिमा में बच्चे बदल जाते हैं। ओ पेरेंट्स सुन लो कान खोल के, अपने बच्चों को कभी भी मिस मत करें संडे स्कूल। ओ प्रभु ने ये, प्रभु ये बता रहा है मुझे, कभी भी मिस मत करें। आपके बच्चों का दूत साथ में आता है, पूरी भीड़ आती है और प्रभु आपके बच्चों को ओ जैसे आप चाहते हो कि अच्छा बने वो बनाएगा। रीमा शाखा दामाला सेंतेरा बाराबा। आप चाहे दूर भी हो, अपने आप को, अपने बच्चों को जोड़ सकते हो ऑनलाइन भी। बट आज फैसले लीजिए, मेरा बच्चा एक भी संडे स्कूल मिस नहीं करेगा। आ, आज आपका अर्पण है देने का समय है। प्रभु ने तो दे दिया अपना अर्पण 2000 साल पहले और पूरा कर दिया, सब कुछ दे दिया, सब कुछ जो उनसे बन पड़ता था सब कर दिया उन्होंने दास बनकर। अब हमारी दास बनने की बारी है, माँ बाप की, हम सब की। प्रभु हमें अनुग्रह दे रहा है। धन्यवाद प्रभु। Thank you daddy, thank you day बेशिखांदा बाराबा दराब। और प्रभु आज हम प्रार्थना करते हैं, हाथों को उठाए, स्वर्ग की ओर हाथों को उठाए यीशु मसीह के नाम में। और री बेशिहांदा बाला बाराबा। पवित्र आत्मा, पवित्र आत्मा छू लो इन्हें, छू लो प्रभु, छू लो परमेश्वर। ओ यीशु के नाम में आग, पवित्र आत्मा की आग छू ले, छू ले प्रभु। और इनको इन, इनके हालातों में से अलग करे, इनके हालात सेम ना रहे, बदल जाए। इनकी स्ट्रगल अब अंत आए और प्रभु तेरी महिमा के लिए कदम उठाने की बात बने।
पाप के साथ की स्ट्रगल यीशु के नाम में आज पूरी हो यहाँ पर, उस पर जय पाने की शुरुआत हो आज से। ओ विक्ट्री, विक्ट्री प्रभु, ओ यस यहोवा निस्सी, उसका झंडा पवित्र आत्मा लेकर खड़ा है, वो, वो आपको दे रहा है। बेटा विजय आपका है, आपका ही विजय होगा, चाहे स्कूल में हो आप, चाहे कॉलेज में हो। कभी ना भूलना कि आप पवित्र प्रजा हो, आप मिक्स्ड होने के लिए नहीं हो। आपको अलग किया है, आपका चुनाव हो चुका है। कभी मत भूलना आपका चुनाव हो चुका है। आपके फैसले याद करना, जब भी पाप और परीक्षा आए, जब भी फेसबुक में गंदे सीन आ जाए, यूट्यूब में कुछ ऐसा दिखाई दे, याद करके बंद कर देना। बेहतर है आप उन चीजों से छुटकारा पा लो। पवित्र आत्मा आपको बल देगा, सामर्थ्य देकर बढ़ाएगा। Thank you daddy, धन्यवाद, धन्यवाद, धन्यवाद प्रभु। पवित्र आत्मा आप इन्हें छू ले प्रभु, और आपकी एक अद्भुत ग्रेस और सामर्थ जैसे मरियम पर उतरी थी प्रभु, वैसे ही उतरे यीशु मसीह के नाम में। जिन्होंने अपने आप को सौंपा है प्रभु, जिन्होंने कहा है कि तू ले ले मुझे, क्या आपके शब्द हैं प्रभु की यह योजना है कि आप ले पालक पुत्र हो, ले पालक पुत्र हो, कहे मुझे ले ले प्रभु मैं देता हूं, मुझे ले ले प्रभु मैं देता हूं। और जिनको प्रभु देते, जो प्रभु को अपने आप को देते, प्रभु उनको ले लेता है, ले पालक पुत्र बनाता है उनको। आज ये वक्त है, अपने आप को दे दो, दे दो, दे दो, दे दो, दे दो प्रभु, मेरी इच्छा, मेरे फैसले, मेरा सब कुछ मैं तुझे देता हूं। और ऐसा कोई भी फैसला ना होगा जिससे तुझे महिमा ना मिलती हो। वही फैसले, वही समय, वही दोस्त जहां पर प्रभु की महिमा होती हो। आज से मेरा ग्रुप, आज से मेरा समय, आज से मेरी आंखें का देखना सब कुछ बदल जाए प्रभु। Thank you प्रभु, धन्यवाद पिता, धन्यवाद प्रभु। हालेलुया। व्यसन करने वाला कोई है यहाँ पर? प्रभु, प्रभु कहता है कब तक छो-, कब तक छोड़ता हूं, छोड़ता हूं, धीरे धीरे छोड़ता हूं कहते रहोगे। वो आग की ज्वाला समान यीशु का दूसरा आगमन बहुत पास है, उसके बाद में कोई मौका नहीं मिलेगा। तैयार हो जाए अपने आप को समर्पित करने के लिए। व्यसन करने वाले लोगों को, ओ हालेलुया, रीबा ला बा शांता रबा रबा, ओ व्यसन के बंधन catch fire right now in Jesus name, receive it, receive it. ओ व्यसन के बंधन टूटे, दारू के बंधन टूटे यीशु के नाम में।
ओ हालेलुया। बुरी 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 संगति, बुरी संगति, बुरे दोस्त, आप ना नहीं कह पा रहे हो बुरे दोस्तों को। यीशु के नाम में कैच फायर। ओ यीशु के नाम में ऐसी जगह से अलग हो प्रभु, तेरी महिमा के लिए प्रभु नई वाचा से भर दे प्रभु, नई वाचा से भर दे। अपने होठों पर मुंह पर हाथ रखे। यस, अपने होठ और मुंह पर हाथ रखे। जिन्होंने फैसले लिए, जिन्होंने समर्पण किया है, वो लोग अपने होठ और पर मुंह पर हाथ रखे, दाहिना हाथ रखे। ओ प्रभु, जैसे वेदी से अंगारा तूने यशायाह के लिए भेजा, उन सराफों में से आया और यशायाह के उन होठों को छू लिया। प्रभु आज इन होठों को छू लीजिए प्रभु, वो अंगारा छू ले प्रभु। कोई भी गंदी बात ना निकले इनके मुंह से, कोई भी अशुद्ध बात ना निकले प्रभु, कोई भी लज्जाहीन ऐसी बातें ना निकले परमेश्वर। दूसरों की उन्नति के लिए जो आवश्यक है वो ही निकले प्रभु। हम आज प्रार्थना करते पिता, इनके होठों को छू लो प्रभु, ताकि गडरियों के समान जो जो बातें उन्होंने अपने जीवन में अनुभव किया है वो देखे, बताए, ओ एक एक जन को बताए परमेश्वर। प्रभु इनको जिम्मेदार बनाइए, और भी और भी जिम्मेदार बनाइए। आपके कंधों पर परमेश्वर ने जिम्मेदारी डाली है, उसको पूरा करना आपके, आपका फर्ज है आज से। Thank you प्रभु, इस समय के लिए धन्यवाद। आपने हमारी मुलाकात की है पिता प्रभु, धन्यवाद परमेश्वर। आइए हाथ उठाकर दुआ करते हैं। प्रभु हमारे लिए एक बड़ी भीड़ के लिए एक अच्छा जगह तैयार करें। यस, री शिखा बारा बाला बारा बा री बांदा बारा। अपने हाथों को उठाकर टंग्स में बोलिए, yes this is the time. रीबा शांदा बा रीबा शेखे दी बाला बा। आपको दान है, बोलिए यस। ये उस वर्चस्व को तोड़ रही है जो हमें हमारे कब्जे से अलग रख रही है। Yes, we possess this land Lord in the mighty name of Jesus. रिबेंडे में शेखे दे बेले बा शेखोरबा रिबांदा बाला बा शिखांदा बारोबो। Oh, we take it by faith. We take it by faith. Oh, every obstacle catch fire. Be broken in the name of Jesus. यीशु के बड़े पाक पवित्र नाम में be broken in Jesus name. Hallelujah. हम ले लेते हैं प्रभु, जो हमारा है वो हमारा है प्रभु, जो हमारा है वो हमारा है। आपने जो वचनों में लिखा है वो सब हमारा है, वो सब हम हासिल कर सकते हैं। वो हमारे लिए बोला है और वो हमारा होने के लिए बोला है, हमारा अधिकार चलाने के लिए बोला है। और हम उसे ले लेते हैं। We take it, we take it by faith. ओ यीशु के नाम में विश्वास से उसे प्राप्त करते हैं। ओ प्राप्त करो, प्राप्त करो अपने घर को, अपने खुद के घर को ले लो, ले लो यीशु के नाम में। विश्वास से रिसीव करें, रिसीव करें। आपकी कठिनाई किस बात को लेकर रिसीव करें, उस आशीष को रिसीव करें। Receive it by faith. Yes, marriage life में डिस्टर्बेंस को मैं यीशु के नाम में डांटता हूं, दूर हो जाए, दूर, दूर, दूर हो जाए यीशु के नाम में। ओ जो भी अभी भी, जो पार्टनर अभी भी अनसेव्ड है, उद्धार नहीं पाए हैं, प्रभु आज हमारे हाथ उठाते हैं हमारी कलीसिया के लिए। यीशु तू सबके लिए आया है। तेरा वचन हमें साफ कहता है, तू विश्वास करेगा तो तू और तेरा सारा घराना उद्धार पाएगा। आज हमारे हाथ उठाकर प्रभु हम कहते परमेश्वर, सारे बंधन विश्वास करने को लेकर है जो नहीं कर पा रहे दूसरे मेंबर्स, दूसरे पार्टनर्स, प्रभु यीशु के नाम में आज टूट जाए, यीशु के नाम में टूटे। एक से दो हो जाए परिवार में, दो से चार हो जाए प्रभु यीशु के नाम में, चार से आठ हो जाए, in the name of Jesus. ओ यीशु के नाम में हम इसे सील करते हैं। हालेलुया, हालेलुया। धन्यवाद प्रभु, thank you आपकी मुलाकात के लिए पिता, आपकी फायर के लिए, आपकी समझ के लिए, आपकी बातों के लिए धन्यवाद परमेश्वर। आदर सम्मान आप ही का है, आप ही को मिले परमेश्वर। Thank you daddy.